Access point and W L C दोनों आपका यहाँ पे चलने जा रहा है। सो डब्ल्यू एल सी अगर आप सिस्को की साइट पे आएंगे तो बहुत सारे ऐसे डिवाइस मॉडल मिल जाएंगे। वायरलेस लैन कंट्रोलर, यानी कि एक सिंगल डिवाइस से आप मल्टीपल एक्सेस पॉइंट कंट्रोल कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे दिया हुआ है कि wireless LAN controller, sorry wireless LAN controller और डब्ल्यू लैन, यहाँ पे वायरलेस लैन दिया हुआ है पहले। Okay, so W LAN controller का काम होता है एक्सेस पॉइंट को कंट्रोल करना। You can control more than one access point at a time. Okay, and enterprise network जो होता है या डोमेन लेवल का जो नेटवर्क होता है, वहां पे हमें डब्ल्यू एल सी और एक्सेस पॉइंट के थ्रू या multiple access point floor wise, building wise, है ना, ब्रांच वाइज मैनेज करने के लिए डब्ल्यू एल सी डिवाइसेस को यूज करते हैं। इसके बहुत सारे बेनिफिट हैं। सेंट्रलाइज है, सिक्योर है, हमेशा, अ, मतलब कि आपके नेटवर्क को लाइव रखेगा और very easy to configure, very simple to configure, बहुत आसान है इसको कॉन्फ़िगर करना, इसको मैनेज करना, इसके ग्रुप को मैनेज करना। मल्टीपल्स ऑफ एक्सेस पॉइंट्स जब एक डब्ल्यू एल सी पे कनेक्ट होते हैं उनको डब्ल्यू एल सी और एस एक्सेस पॉइंट और ए पी ग्रुप बोला जाता है। <clears throat> ओके, तो डब्ल्यू एल सी यही है। बाकी इसके बेनिफिट, रिसोर्सेस और इसके हार्डवेयर डिटेल्स को यहाँ से पढ़ सकते हो। बहुत सारे ऐसे W L C LAN controller devices और ये सब मिलेंगी। इनके प्रोडक्ट आप यहाँ से चेक कर सकते हो, इनके मॉडल नंबर चेक कर सकते हो। नाइन एट जीरो जीरो है, nine eight zero zero four zero है, एट जीरो है, प्राइवेट है, क्लाउड के लिए है। तो बहुत सारे यहाँ पे आपको ऑप्शंस मिलते हैं W L C LAN controller के लिए, वायरलेस लैन कंट्रोलर के लिए। ओके, तो फाइनली हम लोग, अ, यहाँ पे देखें, बाकी सिक्योरिटी और जो भी ऑप्शन है वही है। इसका एक प्रॉपर आर्किटेक्चर मैं यहाँ पे आप लोगों को दिखा देता हूँ। लाइक अगर एक प्रोडक्शन के अंदर तीन ब्रांच है या मोर देन थ्री ब्रांच है, लाइक वन टू थ्री, थ्री यूजर हैं, और जो ये यूजर है इसको as a H R team work करना पड़ रहा है यहाँ पे प्रोडक्शन में, और ये फ्लोर वन पे है, और इधर हमारा एक और यूजर है जो कि ये फ्लोर थ्री पर है और ये फ्लोर टू पर है, और इसको एज ए मार्केटिंग टीम काम करना पड़ रहा है, मार्केटिंग एम्प्लॉय है। एक फ्लोर वन है जो कि यहाँ पे ये यूजर, मोर देन वन यूजर हो सकते हैं, बट फॉर एग्जांपल मैं ले रहा हूँ, यहाँ पे ये बंदा अकाउंट के लिए काम कर रहा है। अब आपने क्या कर रखा है, इन सभी यूजर को या इन सभी फ्लोर के लिए एक एक एक्सेस पॉइंट लगा रखा है, लाइक ए पी वन, अनदर एक एक्सेस पॉइंट आपने दे रखा है इसके लिए A P two, and another access point इसके लिए दे रखा है। हर फ्लोर पे एक एक्सेस पॉइंट दे रखा है। Cisco also, Cisco provides access point also, like आप देख सकते हो सिस्को एक्सेस पॉइंट।
एक्सेस पॉइंट मतलब वायरलेसली जहाँ से आप user as a WiFi user access करते हो इंटरनेट को या नेटवर्क सर्विस को। ओके, तो ऐसे डिवाइसेस होती हैं सिस्को के लिए। तो यहाँ पे ये हमारा एक्सेस पॉइंट, यहाँ पे मल्टीपल्स मैंने कनेक्ट कर दिया। Access point only provide S S I D and password. तो यहाँ पे हमारा access point two, access point one, access point three, ये थ्री है और ये टू है। अब ये जो कनेक्टिविटी है इनके बीच में, ये अपना वाईफाई से कनेक्टिविटी स्टेब्लिश कर रहा है, बट इन सभी को मैंने जो कंट्रोल किया है एक सिंगल डब्ल्यू लैन से कंट्रोल किया है, W LAN controller. Okay, single W LAN controller से कंट्रोल किया है, राइट। तो इससे बेनिफिट ये होगा कि हमें इन सारे एक्सेस पॉइंट को अपने सिंगल डैशबोर्ड से कंट्रोल करना है जैसा आप चाहते हो। Like if you want to connect all access point in a single group, तो you can create a group. आप एक क्रिएट कर सकते हैं group like G one group one, और इसके अंदर A P one plus A P two plus A P three को कनेक्ट कर सकते हो। ऐसा कर देने से क्या होगा, आप यहाँ से मैनेज कर रहे हो, आपको इधर जाकर मैनेज करने की हर फ्लोर पे जाने की जरूरत ही नहीं है। ओके, आपके पास सेंट्रल डिवाइस है जिसको आप मैनेज कर सकते हो। अगर इसका भी एडवांस क्लाउड वर्जन आप यूज करते हो then you can use Meraki. Okay, Meraki information और मेराकी डिवाइसेस यूज कर सकते हो ताकि आप डायरेक्ट लॉग इन कर पाओ अपने लोकल एरिया में। ये सब भी होता है। और डब्ल्यू एल सी का भी आप एक्सटेंडेड वर्जन यूज कर सकते हो जी यू आई लेवल पे, जो कि क्लाउड लेवल पे कहीं से एक्सेस हो जाएगा। ओके, तो अभी हम लोग यहाँ पे देखते हैं, ओके, कैसे ये काम कर रहा है डब्ल्यू लैन कंट्रोलर। तो मैंने यहाँ से जब एक ग्रुप में दे दिया तो क्या बेनिफिट हमें मिल रहा है। अगर फ्लोर वन का या फ्लोर थ्री का जो एम्प्लॉय है एच आर, ये इनकेस आ जाता है, इनकेस कभी भी मार्केटिंग फ्लोर पर यानी कि फ्लोर टू पर, तो ग्रुप में होने की वजह से इसको इसका यूजर नेम पासवर्ड, मान लिया कि यूजर नेम ए दिया और पासवर्ड मैंने इसका वन दिया है, इसका यूजर नेम बी दिया और इसका पासवर्ड टू दिया है, इसका यूजर नेम सी दिया है और इसका पासवर्ड मैंने थ्री दिया है। तो विदाउट चेंजिंग और विदाउट टेकिंग ऑथेंटिकेशन, ओके, ये बाय डिफॉल्ट इस एक्सेस पॉइंट के साथ क्या कर लेगा, कम्युनिकेट कर लेगा और आपके नेटवर्क में इसका कॉन्फ़िगरेशन या कम्युनिकेशन बना रहेगा। ये बेनिफिट मिलता है। ऑटोमेटिक इसका जो कंट्रोलर है यानी कि हमारा जो लैन कंट्रोलर है, इसको वायरलेस सर्विस प्रोवाइड कर देगा। क्लियर है?
सर पासवर्ड डिफरेंट होने के बाद भी?
यस, पासवर्ड डिफरेंट होने के बाद भी हमें पासवर्ड उसको एक्नॉलेज कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हालांकि डिवाइस वन पे यहाँ पे जो भी टैबलेट, मोबाइल, लैपटॉप आप यूज कर रहे हो, आपने इस पासवर्ड के साथ ऑथेंटिकेट किया है इस एक्सेस पॉइंट के लिए। बट अगर ग्रुप में चेंज कर दिया गया है कंट्रोलर द्वारा, एक ग्रुप में ऐड कर दिया गया है, तो आप आएंगे तो आपको यही पासवर्ड सब कुछ रहेगा और इस एस एस आई डी से आप क्या कर लेंगे, कनेक्ट कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। क्लियर है? ये हम लोग लाइव करके देखेंगे, यही बेनिफिट मिलता है। अदरवाइज एक्सेस पॉइंट हर फ्लोर पे अपना खुद का है तो फिर, अ, कोई, अ, बेनिफिट क्या कंट्रोलर का, कंट्रोलर यही बेनिफिट का काम करता है। इसके अलावा इसका जी यू आई वर्जन भी है और इसका Meraki, अ, इन्वायरमेंट भी आ जाता है जो कि क्लाउड बेस पर अवेलेबल होता है। But, uh, C C N P and other devices में जब जाएंगे कोर्सेस में तो उसको भी देखने को मिलेगा। Meraki पढ़ना है तो मैं डिटेल अभी ऐड कर दूंगा आपके उसके रिकॉर्डेड वीडियो में, या तो अभी WhatsApp पे मिल जाएगा। इससे रिलेटेड भी आपको एडवांस में जाना है। तो अब हमें ये कंट्रोलर कॉन्फ़िगर कैसे करना है, मेन चीज होता है आपको एक्सेस पॉइंट, वाईफाई सब कुछ कॉन्फ़िगर करने आता है, S S I D, password, W P A two, enterprise सब कुछ आप कर लेते हो, बट डब्ल्यू एल सी नहीं कर पाते। तो हम लोग यहाँ पे डब्ल्यू एल सी के लिए एक लैब सेटअप करते हैं। लेट मी शो। मैंने यहाँ पे एक, अ, स्मार्टफोन ले लिया, एक और मैंने स्मार्टफोन ले लिया। मैं तीन डिपार्टमेंट यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ तीन एस एस आई डी के साथ। ये मैंने थ्री डिवाइसेस ले लिया, स्मार्टफोन, वाईफाई इसके अंदर अवेलेबल है, आप पीसी ले सकते हो, उसके अंदर वाईफाई कार्ड लगा दो। एंड वन मोर थिंग, मुझे यहाँ पे आ जाना है, एक स्विच कनेक्ट करना है या स्विच लेना पड़ेगा क्योंकि मुझे यहाँ पे मल्टीपल एक्सेस पॉइंट कनेक्ट करना है। तो इसमें आ जाओ वायरलेस में और एल ए पी पी टी करके यहाँ पे डिवाइस है, इसको आप कनेक्ट करो। एक ये access point floor one, floor two and floor three. आप दो ही से चाहो तो दोनों फ्लोर को कंट्रोल कर दो, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। कॉन्फ़िगरेशन अगर आपको पता है तो टोपोलॉजी डिजाइन कर सकते हैं। और अगेन आप डब्ल्यू एल सी में आने के बाद Meraki भी यहाँ पे क्लाउड बेस पे जाने के लिए डब्ल्यू एल सी का यहाँ पे सिंपल एडिशन है। थ्री फाइव जीरो फोर आपको जी यू आई भी सपोर्ट करा देगा, बट <clears throat> पहले इधर आ जाते हैं एंड मैंने सिंपल इसको कनेक्ट कर दिया। बस लैन केबल से आपको अपना एक्सेस पॉइंट अपने नेटवर्क में कहीं भी कनेक्ट करके ओके कर देना है। ये हमारा कनेक्शन किस पर है, तो जी बी इथरनेट जीरो पर है बस। अब हमारे जो भी एक्सेस पॉइंट है इनका जो सेपरेट कनेक्शन है, मैं इनको थोड़ा सा कलराइज कर देता हूँ। लाइक ये एक अलग एरिया है, ये एक अलग नेटवर्क हो रहा है और ये एक अलग नेटवर्क होगा, ये अलग हो गया। इसके अलावा यहाँ पे मैं एक येलो कलर ले लेता हूँ, ये हमारा अलग हो गया, राइट। तो अभी जब फ्लोर वाइज जंप करेगा नेटवर्क या यूजर, ओके, यानी कि ये यूजर जो स्मार्टफोन का है, तो भी कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाला है। Okay done. तो सबसे पहले आपको कॉन्फ़िगरेशन के लिए स्टार्ट करना है एक्सेस पॉइंट से। डब्ल्यूएलसी पर बाद में आएंगे क्योंकि एक्सेस पॉइंट आपका सबसे पहले एसएसआईडी और, अ, जो भी आपका यहाँ पे डिटेल है वो प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो मेरा यहाँ पे अभी एक्सेस पॉइंट ऑन नहीं है। रियल इन्वायरमेंट में भी आपका जो एक्सेस पॉइंट होगा कुछ इस तरीके का मॉड्यूल होगा और इस मॉड्यूल को जस्ट आपको क्या कर देना, पीओई डिवाइस है। Okay, this is PoE device. यहाँ पे लिखा पावर ओवर इथरनेट बेस है। तो मुझे यहाँ पे अभी के लिए एक कनेक्टिविटी पावर की देनी पड़ेगी एंड जस्ट हम इसको कॉन्फ़िगरेशन में आके इसका एक एक्सेस पॉइंट नेम दे देंगे, जैसे मैंने दे दिया ए पी वन। उसके बाद डीएचसीपी से आईपी रिक्वेस्ट दे देंगे और हमें डीएचसीपी सर्वर भी अप्लाई करना पड़ेगा। You can configure static IP address but wireless network जहां पर भी होता है तो सभी लोग डीएचसीपी सर्वर से ही काम करते हो, राइट। तो हम लोग यहाँ पे डब्ल्यूएलसी पर डीएचसीपी सर्वर कॉन्फ़िगरेशन भी देखेंगे। पहला कंप्लीट यहाँ पे ए पी वन हो गया और ग्रीन हो गया, मतलब ओके हो गया। सेकेंड पर आ जाते हैं और इसको पावर ऑन करते हैं। पावर ऑन कर दिया और इसका कॉन्फ़िगरेशन में हम लोग ए पी टू कर देते हैं। अब देखो, अगर आप एक ही कंपनी के अंदर अगर दो एक्सेस पॉइंट हैं एक कंट्रोलर के साथ, तो दोनों का एक्सेस पॉइंट सेम नहीं कर सकते, यहाँ पे एरर आ जाएगा। देखो रेड कलर दिखा रहा है, तो अगर मैं ए पी टू दूंगा तो इसके साथ फिर ये कम्युनिकेट करेगा। सेम वाईफाई या सेम ऐसे एक्सेस पॉइंट नेम नहीं आप दे सकते, याद रखेंगे, अदरवाइज मिसमैच कॉन्फ़िगरेशन होगा रियल इन्वायरमेंट में। तो यहाँ पे हमने दे दिया जस्ट ए पी थ्री, तो बस, और सभी पे डीएचसीपी से आईपी दे दिया। अभी डीएचसीपी हमें इनेबल करना पड़ेगा कहाँ पे, अपने डब्ल्यूएलसी लैन कंट्रोलर पे। तो फॉर एग्जांपल के लिए यहाँ पे one ninety two one sixty eight zero dot one कर दिया या जीरो डॉट टेन कर दिया, इसका IP two five five two five five two five five zero, one ninety two one sixty eight zero dot one gateway कर दिया। एंड डीएनएस सर्वर भी अगर आपका है तो आप कोई भी एक डीएनएस सर्वर कर सकते हो, ऐसे करके। डीएचसीपी रेंज में यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ, जो कि one ninety two dot one sixty eight dot टेन से लेकर फिफ्टी कंप्यूटर के लिए आईपी मैं दे देता हूँ, मतलब फिफ्टी तक के लिए ऐसे रेंज मैंने प्लान कर देना है। बस एक रेंज ही डीएचसीपी में अप्लाई करना होता है कि उस रेंज में इन सभी को आईपी मिले। फाइनली आपको आ जाना है डब्ल्यूएलसी पर और डब्ल्यूएलसी को फिर यहाँ से कॉन्फ़िगर करना है। डब्ल्यूएलसी का फिजिकल इन्वायरमेंट है, लैन केबल आपका यहाँ पे कनेक्टेड है, पावर ऑन ऑफ कर लेंगे। पावर देने के बाद आप इसका कॉन्फ़िगरेशन स्टार्ट करेंगे। कॉन्फ़िगरेशन के लिए यहाँ पे सबसे पहले मैनेजमेंट में आना है और इसका आईपी एड्रेस सेट करना है। आईपी एड्रेस मैंने यहाँ पे दे दिया one ninety two one sixty eight zero dot ten और कोई भी आईपी आप दे सकते हो as per your network configuration. Gateway हमारा वन हो गया और डीएनएस सर्वर भी आप यहाँ पे कुछ भी अप्लाई कर सकते हो। क्लियर है? तो पहले मैनेजमेंट आपको पूरा कॉन्फ़िगर कर देना है एंड then जीबी इथरनेट आप चेक कर लो कि आपका ये जो जीबी इथरनेट पोर्ट है वो ऑन है ना, ऑन होना चाहिए, बाय डिफॉल्ट ऑन रहता है, इनकेस रियल डिवाइस पे ऑफ है तो उसको चेक कर लें। फुल डुप्लेक्स मोड होना चाहिए आपका। और यहाँ पे फिर हमें सेलेक्ट करना है डीएचसीपी। अब डीएचसीपी में हमें यहाँ से ऑन करना है और पूल नेम हमें यहाँ पे देना है। कोई भी एक नेटवर्क नेम मैं नेटवर्क वन कर देता हूँ या कोई भी एक नेटवर्क नेम देना और डिफॉल्ट गेटवे पूछ रहा है तो जीरो डॉट वन कर देना है। डीएनएस सर्वर आपको यहाँ पे अगर है तो अप्लाई करना, अदरवाइज ब्लैंक ऑप्शनल है। स्टार्ट आईपी मैंने स्टार्ट करना है one ninety two dot one sixty eight dot zero dot eleven से स्टार्ट करना है। ओके, एंड सबनेट मास्क यहाँ पे two five five, again two five five, again two five five and zero कर देना है। इसके बाद मैक्सिमम नंबर ऑफ यूजर मैंने बोला फिफ्टी तक मैं लेकर जाना चाहता हूँ तो फोर्टी कर दूँ, टेन तो ऑलरेडी यहाँ से स्टार्ट किया इलेवन से लेके फोर्टी आईपी और लेंगे तो फिफ्टी तक ये जाएगा, ऐसे करके अप्लाई कर देंगे। टीएफटीपी एंड डब्ल्यूएलसी का जो एड्रेस है ये हमारा one ninety two dot one sixty eight dot zero dot ten कर दिया और इस कंप्लीट एड्रेस को मुझे ऐड करके इसको सेव कर देना है। डब्ल्यूएलसी के लिए डीएचसीपी कॉन्फ़िगर हो गया और जितने भी इधर डब्ल्यूएलसी डिवाइसेस हैं इनको अभी डीएचसीपी से आईपी मिलेगा। चेक कर लेते हैं, मिल गया, यानी कि डब्ल्यूएलसी हमारा डीएचसीपी आईपी प्रोवाइड करना स्टार्ट कर दिया है, कंट्रोलर के पास आईपी रिसीव हो चुका है, तो हर एक के लिए गेटवे और डीएनएस आईपी मिल गया। अब इसी के थ्रू जितने भी क्लाइंट कनेक्ट होंगे यहाँ से डीएचसीपी रिक्वेस्ट को या आईपी को रिसीव कर पाएंगे। तो अगला जो हमारा टॉपिक होगा डब्ल्यूएलसी लैन कंट्रोलर कॉन्फ़िगर करना है एंड देन ग्रुप हम लोग कॉन्फ़िगर करेंगे। बाय डिफॉल्ट यहाँ पे कुछ ग्रुप बने हुए हैं A P one, A P two करके, बट हम चाहते हैं डब्ल्यूएलसी, क्योंकि A P one, A P two, अब देखो यहाँ पे दो आ गया है, थोड़ी देर और वेट करो, यहाँ से थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड मैं करता हूँ और यहाँ पे आने के बाद नाउ यू कैन सी अभी हमारे पास दो ही है, A P one, A P two. थोड़ा मैंने रिफ्रेश किया तो एक्सेस पॉइंट वन टू थ्री तीनों आ गया। क्लियर है?
Yes sir.
तीनों आ गया ऑटोमेटिक हमारा, हमारे इसके अंदर डिटेक्ट हो गया कि हमारे तीन एक्सेस पॉइंट अवेलेबल हैं और तीनों का एक अ, अभी एक्सेस पॉइंट दिखा रहा है और यहाँ पे कोई ग्रुप नहीं अभी है डिफॉल्ट में, बाकी सारे यहाँ पे काम कर रहे हैं।
Yes sir.
So these are the AP group. Okay, तो एपी वन टू थ्री ऐसे हैं। अब हमें ग्रुप सेटअप कैसे करना है ये देखो, बाय डिफॉल्ट हमारा ग्रुप से यहाँ पे है, डिफॉल्ट बाय डिफॉल्ट दिख रहा है। हमें यहाँ पे क्या करना है, ग्रुप क्रिएट करना है। एपी कोई भी एक नाम आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। मैंने एपी वन नेम एक दिया और उसके बाद एपी ग्रुप में आने से पहले डब्ल्यू लैन पे आ जाओ, क्योंकि यहाँ पे आपका ग्रुप दिखाना चाहिए, राइट, ये जो भी है। तो अभी नहीं है तो हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, एक नेम अप्लाई करना पड़ेगा एपी वन और इसका एस एस आई डी यानी कि एक्सेस पॉइंट वन का जो एस एस आई डी है वो क्या करना है आपको। एस एस आई डी मतलब सर्विस सेट आइडेंटिफायर यानी कि नेम, तो एपी वन ही मैं रहने देता हूँ ताकि मैं इजिली आइडेंटिफाई कर पाऊँ। और यहाँ पे मुझे पासवर्ड, आपको पासवर्ड पता है ना, W E P W P A two जो भी आप अप्लाई करना चाहो, है ना। तो सिक्योरिटी की एक अप्लाई कर देंगे वाईफाई पासवर्ड के लिए। तो मैंने यहाँ पे कर दिया one two three four five six seven eight nine zero. Access point हमारा ए पी वन है। इसको मैंने कर दिया, एक एक्सेस पॉइंट को ऐड कर दिया। ऐड करने का ऑप्शन किधर है, सेव। अब देखो यहाँ पे एक एक्सेस पॉइंट आ गया, क्लियर है। वन मोर एक्सेस पॉइंट यहाँ से ऐड करना है तो आप न्यू पे आ जाओ और ए पी टू, तो ए पी टू इसका एक्सेस पॉइंट, ये तो हमारा एक्सेस पॉइंट नेम हो गया। नेम जैसा आपने यहाँ पे कैपिटल लेटर दिया है तो वही होना चाहिए, ओके। यहाँ पे आपने दे दिया ए पी टू और इसका भी एक पासवर्ड, कुछ भी आप दूसरा पासवर्ड दे सकते हो। अगर मैंने S S I D change कर दिया तो पासवर्ड भी चेंज कर सकते हैं, है कि नहीं, कुछ भी कर सकते, कोई दिक्कत नहीं है।
जी सर।
और मैंने इसको भी सेव कर दिया। दो एस एस आई डी हमारे सेव हो गए, एक न्यू किया और मैंने थ्री वाले को ऐड कर दिया और इसका जो access point sorry S S I D है वो मैंने कर दिया और इसका पासवर्ड मैंने कुछ अप्लाई कर दिया और सेव कर दिया। थ्री एक्सेस पॉइंट मेरा यहाँ पे कॉन्फ़िगर हो गया। अब थ्री एक्सेस पॉइंट कॉन्फ़िगर हो जाने से मैंने यहाँ पे डब्ल्यू लैंस को ऐड कर दिया और फाइनली डन। अब ग्रुप में आ जाएं तो यहाँ पे देख सकते हो डब्ल्यू लैन का एक प्रॉपर आई मतलब यहाँ पे डिटेल आ गया और A P one, A P two, A P three S S I D name के साथ ओके हैं और यहाँ पे ग्रुप भी इनका बन चुका है। डिफॉल्ट ग्रुप में ये बाकी सारी चीजें ऐड हैं। अगर मुझे यहाँ पे एक नया ग्रुप ऐड करना है तो मैं यहाँ से क्लिक करूंगा और ग्रुप नेम मैं यहाँ पे दे दूंगा लाइक ग्रुप वन और बी वन यानी branch one and B two, branch one and branch two. इसके अंदर मुझे इन दोनों एक्सेस पॉइंट को क्या कर देना है, सेव कर देना है इस ग्रुप में। समझ में आया कैसे ग्रुप ऐड करेंगे, सेव करेंगे, और आपका एक नया ग्रुप यहाँ पे तैयार हो गया। क्लियर है सबको?
Yes sir.
तो ये आपको यहाँ से ऐड कर लेना है। बाय डिफॉल्ट मैं अभी इसको रहने देता हूँ। डिफॉल्ट ग्रुप में तीनों एक ही ग्रुप में है, ग्रुप का नाम है डिफॉल्ट ग्रुप, तीनों एक ही ग्रुप में है, और ग्रुप का डिटेल यहाँ पे आ गया कि तीनों एक ही में है। और उसके बाद मुझे इस यूजर को यूजर नेम पासवर्ड प्रोवाइड करना। अब देखना मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ पहले वाले यूजर के लिए, जो कि मैंने एक्सेस पॉइंट वन और पासवर्ड one two three four five दिया है, sorry five six seven eight nine ten. तो मेरा यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन वायरलेस और एस एस आई डी हमारा क्या है, ए पी वन, और इसका पासवर्ड। अब देखना है किसी से भी कनेक्ट हो जाएगा, जिधर इसको सुटेबल कनेक्शन मिला उधर ये कनेक्ट हो जाएगा। देख रहे हो आप, इधर हो गया, ए पी टू से हो गया। ओके, इधर आ जाते हैं और W L C A P two वाले को कनेक्ट करते हैं और डब्ल्यू ई पी इसका पासवर्ड, और इसको मैंने just turn on turn off कर लेना है। अभी ये किसी और से कनेक्ट, किसी से भी हो जाएगा ऐसे करके। अब देखो ऑटोमेट कैसे हो रहा है हमारा नेटवर्क, ऑटोमेटिक कैसे ये स्विच कर रहा है एक दूसरे के साथ, ये भी मैं दिखा देता हूँ। ऐसे ही इसके साथ भी होगा, बस आपको यूजर नेम पासवर्ड थ्री वाले का दे देना है, तो ये भी किसी ना किसी से कनेक्ट हो जाएगा। चलो अप्लाई करके देख ही लेते हैं। A P three W E P password and turn on on off कर लेंगे, डन। ओके <laughs> ये इधर आ गया। ओके, तो ये टोपोलॉजी अब देख रहे हो पूरे फ्लोर पे जहां कहीं भी।
सर इसका कनेक्शन जो अपन ऑटोमेट में ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर हुआ है, अगर हम इसको सही से कनेक्ट करना चाहें तो संभव है क्या?
हाँ बिल्कुल संभव है। तो हमें करना क्या होगा, अगर मान लिया कि ये वाला लग रहा है कि इधर नहीं, आ, ये वाला नेटवर्क डाउन हो गया इन केस, तो अभी वो डिवाइस ऑटोमेटिक स्विच कर जाएगा, है ना। क्लियर है। ये वाला नेटवर्क अगर डाउन हो जाता है इन केस,
जी सर।
स्विच कर गया, सभी वन पे आ गए। अगर ये हमारा डाउन हो जाता है, सारे यूजर क्या होंगे?
जी सर। सर्चिंग मोड पे जाएंगे और सब अपने हिसाब से नेटवर्क खोज के कनेक्ट होंगे सर।
हाँ, अभी हो जाएगा। अभी कनेक्शन यहाँ पे देखो, ये वाला एरिया अभी ग्रीन हो रहा है। सेकंड पे सभी शिफ्ट होंगे अभी, क्योंकि सेकंड पहले ऑन हुआ है ये वाला। थोड़ा सा टाइम दो।
थर्ड भी हो गया सर। हाँ।
हम्म। हम लोग यहाँ से फास्ट फॉरवर्ड कर सकते हैं, ठीक है, थोड़ा सा जल्दी हो जाएगा। आ गया तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, है ना। कोई भी एक्सेस पॉइंट डाउन हो जाता है, कुछ भी हो जाता है, तो लैन कंट्रोलर आपका क्या करेगा, कंप्लीट ट्रैफिक को हैंडल कर सकता है। क्लियर है?
जी sir clear है।
तो सर इसमें S S I D same दे सकते हैं फिर हम?
हाँ, सेम नहीं दे सकते। यहाँ पे आपको चेंज नेम यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा, S S I D same दे सकते हो आप।
हाँ वही है, ठीक है।
एस एस आई डी यहाँ कंट्रोलर में सेम दे सकते हो, बट यहाँ पे नेम सेम नहीं दे सकते, है ना, अदरवाइज रिकॉग्नाइज।
हाँ वो तो खैर उसकी आईडी हो गई, ठीक है, ओके।
हाँ, वो उसका आईडी हो गया। Okay, A P one, A P two, A P three ये हो गया। तो इधर आप कुछ भी कर सकते हो, A P one, A P two, A P three आपको इधर देना ही देना आईडी, ताकि रिकॉग्नाइज कर पाए ग्रुप को, राइट। तो ये हो गया।
यस।
तो ये हमारा एक डब्ल्यू एल सी है। इन केस अगर प्रोडक्शन में ऐसा कुछ भी कॉन्फ़िगरेशन आता है तो आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो और इसको मैनेज कर सकते हो। अगर आप क्लाउड बेस की कोई टेक्नोलॉजी या स्विचेज वगैरह कॉन्फ़िगर करना चाहते हैं, सारी चीज़ें हैं, तो एडिशनली मैं यहाँ पे दिखा दूँ, you can configure Meraki server. Meraki exactly आपको क्लाउड टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करता है। Okay, Meraki Cisco free trial के लिए यहाँ पे है मेराकी लॉगिन डैशबोर्ड। मुझे यहाँ पे ढूंढना है एक मेराकी लॉगिन डैशबोर्ड। तो यहाँ पे देखो लॉगिन के लिए दे रहा है। आपका अगर कोई भी डिवाइस रजिस्टर है इस क्लाउड पर, आपने मेराकी डिवाइस ले रखा है, तो आप यहाँ पे जस्ट क्या कर सकते हो, अपनी ईमेल आईडी और उसके थ्रू लॉगिन कर सकते हो, राइट। अपना पासवर्ड देकर लॉगिन कर सकते हो। So Cisco Meraki is a cloud management IT company headquarters in San Francisco and California. और इसका काम होता है next generation WiFi, cyber security, digital workplace technology, और सब कुछ आप यहाँ से एक सिंगल डैशबोर्ड से कॉन्फ़िगर कर सकते हो। You can just configure single device to handle multiple sites at a time. अब अगर आप एक सिंगल डिवाइस को कॉन्फ़िगर करके मल्टीपल साइट हैंडल करना चाहते हो, then you can go with Meraki device. Okay, तो एग्जैक्टली ये देख सकते हो मेराकी वाईफाई सिक्स एक एडवांस ऑप्शन है। ओके, ये आपको CCNA वगैरह पे जब भी इंटरव्यू कहीं कुछ जाएंगे तो भी नहीं करने को मिलेगा।
तो सर क्या इसको अगर हम क्या अ, जैसे दो तीन ब्रांच है तो वहाँ पे Meraki Cloud के थ्रू
ओके, तो ये हमारे पास डिवाइस है और ऑलरेडी मैंने इसका सोल्यूशन यहाँ पे बनाया था, तो मैंने यहाँ पे इसको मेंशन कर लिया है मेराकी क्लाउड के लिए। तो ये एक स्टेप है और सिंपल यहाँ पे हम लोगों का जो भी कॉन्फ़िगरेशन था कल का बिल्कुल सही था। आपको टोपोलॉजी अगर वाइड एरिया में एक्सेस करवाना है या अपने इस डिवाइस को एक्सेस करवाना था तो हमें सबसे पहले अपने इस मेराकी डिवाइस को रजिस्टर करना होता है, है ना। सिंपल, इसको रजिस्टर करने के लिए हमें इसका सीरियल नंबर, ओके, एंड इसका जो मैक एड्रेस है, ये दो चीज़ें हमें ज़रूरत पड़ती हैं। इन सीरियल नंबर और मैक एड्रेस को हम लोग क्या करते हैं, इधर मेराकी सर्वर पर ऑनलाइन लाइव होते हैं, किसी भी आईडी से आप इसको क्रिएट कर सकते हो, किसी भी होस्ट से, है ना। तो मैंने यहाँ पे राउटिंग के लिए ये पर्टिकुलर आईपी यूज़ किया हुआ है 192.168.100.0, और मैंने इधर वैन कॉन्फ़िगरेशन के लिए हमारा आउटसाइड के लिए आईपी है, यानी कि आउटपोर्ट के लिए, इनसाइड के लिए हमारा नेटवर्क चल रहा है। तो हमें राउटिंग तो कराना नहीं है क्योंकि हमारा ये डायरेक्ट राउटिंग हो रहा है और ये जो सर्वर है एक पर्टिकुलर आईपी पर रन कर रहा है और इसको हमें क्या करना है, इधर एक्सेस कराना है। तो अगर आपका ये वाइड एरिया का जो आईपीआर आउटसाइड के लिए आईपी है, आउटपोर्ट के लिए, आउटसाइड के लिए, आउटबाउंड के लिए, इसका कनेक्टिविटी डायरेक्ट हमारे राउटर के साथ है, तो ये हमारा पिंग करेगा। तो ये यूजर डायरेक्टली इस क्लाउड को एक्सेस कर सकता है, there is no problem. Access करने के बाद आप इस मेराकी डिवाइस का सीरियल नंबर और मैक एड्रेस यहाँ पे रजिस्टर कर सकते हैं और एक अकाउंट क्रिएट कर लेंगे। उसके बाद आपका ये जो डिवाइस है इसको इंटरनेट कनेक्टिविटी प्रोवाइड करना है, मतलब इस पे एक डीएचसीपी आईपी प्रोवाइड करना है, ये हम लोगों का एक मिसिंग पार्ट था। बाकी इसको कॉन्फ़िगर करना है तो there is no problem, you can go with this, okay, इसके साथ आप जा सकते हो। अगर इसके साथ ही कॉन्फ़िगर करना है, एज अ स्विच इसको यूज कर रहे हो, एट पोर्ट है, आठ डिवाइसेस यहाँ पे काम कर रही हैं या आठ एक्सेस पॉइंट आपके काम कर रहे हैं, तो उन सभी एपी को या उन सभी डिवाइसेस को आप क्या कर सकते हो, यहाँ से आउटसाइड से एक्सेस करना है और इस डिवाइस को एक्सेस करना है, तो हमें सिर्फ और सिर्फ अपने राउटर पर या अपने नेटवर्क में किसी भी उस डिवाइस पर जो कि डीएचसीपी सर्वर को सपोर्ट करता हो प्रोवाइड करना था और इस पे डीएचसीपी आईपी की रिक्वेस्ट ऐड कर लेना था बस। उसके बाद आपका ऑनलाइन ऑफलाइन जैसे भी हो, आप कहीं से भी इस डिवाइस को एज अ क्लाउड एक्सेस कर सकते हो। तो स्टेप वन हमने सारे इंटरफेस को आईपी दिया ही था। स्टेप टू, मेराकी डिवाइस को आप डीएचसीपी कॉन्फ़िगर कर देंगे। बाय डिफॉल्ट इसकी आईपी एक्सेस हो ही रही है इधर, तो इसका डीएचसीपी आईपी हम लोगों को कॉन्फ़िगर करना है एंड then DHCP router हमें इधर इनेबल कर देना है एज अ डीएचसीपी राउटर और मेराकी डिवाइस को रजिस्टर करना है। तो सेम वही मैंने यहाँ पे किया हुआ है। स्टेप वन मैंने इन दोनों पोर्ट को एफ जीरो स्लैश वन पे ये आईपी दे दिया, इधर ये आईपी दे दिया, इधर सर्वर पे आईपी दे दिया, इधर क्लाइंट के लिए मैनुअल मैंने एक आईपी यहाँ पे दे रखा है हंड्रेड डॉट हंड्रेड और हंड्रेड डॉट वन पे। मेराकी डिवाइस का आईपी आप सब लोगों को कल पता था कि जीरो डॉट वन है। तो अगर मेराकी डिवाइस को मुझे एक्सेस करना है तो इंटरनल इस क्लाइंट पर मैं आ जाऊंगा और इसके थ्रू, क्योंकि मेराकी ऑटोमेटिक डीएचसीपी से शेयर करता है, तो यहाँ पे जीरो डॉट थ्री की रेंज में आईपी दे रखा है। और हमें क्या करना है, मैं थोड़ा सा सिंक कर रहा हूँ लैब को, और यहाँ पे वेब ब्राउज़र पे आना था। वेब ब्राउज़र पे आने के बाद one ninety two dot one sixty eight dot zero dot one और यहाँ पे मुझे इसका सीरियल नंबर ऐड करना है। This is the serial number, और इसको एज ए यूज़र नेम आप यहाँ पे ट्राई करेंगे, पासवर्ड ब्लैंक ओके कर देंगे। आपका डिवाइस यहाँ पे एक्सेस हो जाएगा। एक्सेस हो जाने के बाद यहाँ पे क्लाइंट की आईपी आप देख सकते हो, और बाय डिफ़ॉल्ट हमारा जो कह रहा है ना, यहाँ पे देखो ईथरनेट के लिए the security appliance is directly connected to a local network, एक लोकल नेटवर्क के साथ डायरेक्टली कनेक्टेड है, और प्राइमरी आईपी एड्रेस इसका one ninety two one sixty eight zero dot one है। बट अगर इसको मुझे नेटवर्क में लेकर आना है then we need to configure DHCP IP address और static IP address as per our network configuration. तो हमारे नेटवर्क में one ninety two one sixty eight hundred dot one का आईपी चल रहा है, और इधर आप देख सकते हो कि हम मैनुअल आईपी चाहें तो यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। आप चाहो तो अप्लाई कर दो, अदरवाइज आप डीएचसीपी अप्लाई कर दो। तो डीएचसीपी अगर मैनुअली देते हैं then you have you have to configure the IP address according to network range, आपको देना पड़ेगा सब कुछ। बट अगर मेरा राउटर पर डीएचसीपी सर्वर है तो मुझे यहाँ से DHCP and DHCP option is best. Okay, तो मैंने इसको सेव कर दिया। अब सेव कर देने के बाद आप यहाँ से कनेक्टिविटी ईथरनेट आप देख सकते हो, सारे ईथरनेट वगैरह को यहाँ से आप एक्सेस कर पा रहे हो, मैनेज कर पा रहे हो सारी चीज़ें। बट एज अ क्लाउड है या क्लाउड पर इसका एक्सेस है तो हम लोग सिंपल डिवाइस को रजिस्टर कर दे रहे हैं अपने क्लाउड पर। तो क्लाउड पर रजिस्टर करने के लिए अब आपको क्या करना है, सबसे पहले तो राउटर पे आईपी क्रिएट कर ही दिया आपने, अब डीएचसीपी सर्वर बना दो ताकि इस क्लाउड को यानी कि इस मेराकी डिवाइस को डीएचसीपी रिक्वेस्ट अप्लाई हो जाए। तो मुझे जस्ट इस पे क्लिक करना है, सीएलआई मोड पे आना है, और मे बी मैंने यहाँ पे कोई DHCP show space IP space DHCP space enter, sorry DHCP pool, तो ये मैंने आप, आप लोगों को बता रखा है ऑलरेडी। मैंने इस पे एक डीएचसीपी पूल बना रखा है जो कि है sikholive वन करके। ओके, तो अगर sikholive 1 करके पूल मैंने बना रखा है और इसका रेंज मैंने स्टार्ट किया हुआ है, आप देख सकते हो 192.168.100.1, यानी कि 100 से कंप्लीट इसका नेटवर्क लिया हुआ है। ओके, और एक्सक्लूडेड एड्रेस वगैरह कुछ भी नहीं है। अगर आपको एक नया नेटवर्क या नया डीएचसीपी क्रिएट करना है तो पुराने को रिमूव करना पड़ेगा। No IP DHCP space and sikholive 1 enter, no IP DHCP pool space sikholive 1 and show space IP space DHCP space pool enter. अब हमारा कोई भी डीएचसीपी यहाँ पे नहीं है। तो डीएचसीपी कैसे ऑप्शन इनेबल करना था आप लोगों को ऑलरेडी बताया हुआ है, बट थोड़ा सा सिंक कर रहे हैं। आईपी डीएचसीपी कोई भी एक पूल और मैंने एक नेटवर्क दे दिया और फिर मैंने यहाँ पे अपना नेटवर्क ऐड कर लिया कि मेरा जो नेटवर्क अभी चल रहा है नेटवर्क में 100 डॉट की रेंज में चल रहा है। तो कंप्लीट नेटवर्क देने के बाद मैंने इसका सबनेट मास्क असाइन करके ओके, और इसको डिफ़ॉल्ट राउटर दे दिया कि 192.168.100.1 अप्लाई करो। अब इतना अप्लाई करने के बाद आपने मेराकी डिवाइस पर डीएचसीपी रिक्वेस्ट अप्लाई कर ही दिया है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो कनेक्शन में आने के बाद, ओके, सॉरी कॉन्फ़िगरेशन में। तो स्टेप हमारा ये डीएचसीपी का बस मिसिंग था, बट अगर आप इधर वाले राउटर पे आते हैं तो इधर वाले पीसी से आप डायरेक्ट रजिस्टर कर सकते हो, इधर करने की फिर जरूरत नहीं। तो दोनों ऑप्शन है। ओके, तो ये अभी ओपन नहीं कर रहा, टाइम लगा रहा। ओके डन। तो मैंने यहाँ पे डीएचसीपी डीएचसीपी बस ऑप्शन कर दिया। अब देखो आप इस पर्टिकुलर मशीन से या इस दूसरे वाले से जिस पे डीएचसीपी किससे मिला हुआ है आप देख सकते हो, डीएचसीपी हमारा 192 यानी कि मेराकी डिवाइस के अकॉर्डिंग डीएचसीपी यहाँ पे अप्लाई है। बट आप यहाँ से क्लोज करो इसको, ब्राउजर ओपन करो और मेराकी सर्वर को यहाँ से भी एक्सेस कर सकते हो, यहाँ से भी एक्सेस कर सकते हो। तो मैं ब्राउजर ओपन करता हूँ and H T T P S colon slash slash one ninety two dot sorry one seventy two dot one sixty eight dot zero dot ten और एंटर कर देना है। और आप थोड़ी देर वेट करेंगे, आपका सर्वर यहाँ पे एक्सेस हो जाएगा। Now you can just create an ID and register your device, और उसके बाद आप अपना मेराकी इंफॉर्मेशन यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। अभी क्लियर हो गया।
तो आपका ये जो प्राइमरी आईपी है ये सिर्फ लोकल एरिया के लिए आईपी यहाँ पे लिख के आ रहा है। आप यहाँ से एक बार इसको जब पढ़ेंगे तो ये दे रहा था कि this is private local IP. तो प्राइवेट लोकल आईपी हमारा चल ही रहा है। इसको मैंने जब डीएचसीपी रिक्वेस्ट दे दिया तो वो काम कर रहा है, राइट। और उसके बाद ये सारे क्लाइंट उसके साथ मर्ज होके अपना इधर का कम्युनिकेशन भी कर रहे हैं। तो एक्सेस पॉइंट हमारा जो इधर का होगा या ये डिवाइस जो भी हमारा होगा, अभी क्लाउड पर रजिस्टर हो जाने के बाद ईमेल आईडी पासवर्ड डालकर हम कभी भी इस डिवाइस के अंदर स्टेटस चेक कर सकते हैं और कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। Now clear to everyone.
Yes sir.
बाकी तो ये ऑप्शन आप लोगों को दिखाया ही था। ओके, पासवर्ड एक दे देंगे, मैंने admin at the rate one two three दिया। कंपनी के नेम कुछ भी है, एक्स वाई जेड आप दे देंगे, क्रिएट कर लेंगे। Click here and then same process आपका वही है। देखो कम्युनिकेशन हमारा प्रॉपर हो रहा है, राइट। तो firewall हम लोग आज कंप्लीट करेंगे। यहाँ पे सब कुछ हो गया, जस्ट नेक्स्ट करेंगे एंड इसका मैक एड्रेस और डिटेल निकाल लेंगे। तो मैक एड्रेस के लिए हम कनेक्शन पे आ जाएंगे। ओके डन। और एक हमारा है इधर मेराकी डिवाइस, जस्ट नेक्स्ट करेंगे और यहाँ से हमारा ये मैक एड्रेस है। जो भी इन्वेंट्रीज आपकी हैं प्रोडक्शन के अंदर, नंबर ऑफ डिवाइसेस, उन सभी को यहाँ पे आपको रजिस्टर मेराकी डिवाइसेस कर सकते हैं। मेरा यहाँ पे एक नेटवर्क रन कर लेना है, लाइक sikholive मैं नेटवर्क क्रिएट कर लेता हूँ। आप सिम बाय डिफॉल्ट भी रहने देंगे, कोई दिक्कत नहीं, जस्ट फॉर आइडेंटिटी पर्पस कुछ भी आप यहाँ पे दे सकते हो। तो मेरा यहाँ पे एक sikholive का नेटवर्क रन हो गया। Enter individual device serial number and device MAC address. Serial number हमारा, आ, इस डिवाइस पर ही मिलेगा। यहाँ से इसको भी कॉपी किया, यहाँ पे आ गए इसका सीरियल नंबर, मैक एड्रेस अभी कॉपी नहीं हुआ। ओके, और यहाँ पे कह रहा है कि enter the network the device belong to. यहाँ पे आपको, अ, नेटवर्क एक ऐड करना है जो डिवाइस बिलोंग कर रहा है। तो जो भी आपका यहाँ पे नेटवर्क है, sikholive है, तो उसी नेम से आप यहाँ पे देकर इन्वेंट्री में ऐड कर दो। फाइनल यहाँ पे हमारा ट्रांसमिशन हो रहा है। अप्लायंसेस एंड अदर डिटेल्स जो भी है जस्ट ऐड हो जाएगा एंड देन फिर आपका after registration you can just monitor your network detail and everything.
ओके, तो प्रॉपर ये वर्क में है और यहाँ से आपके सारे पोर्ट और इसकी डिटेल स्टेटस यहाँ पे दिखा रहा है। सिस्को पैकेट ट्रेसर में थोड़ा सा लिमिटेड फीचर आपको देखने को मिलेगा। जब आप इसको मेन डिवाइस या मेन क्लाउड पे एक्सेस करेंगे तो आपको और एडवांस ये सारे पोर्ट एंड फीचर सारी चीज़ देखने को मिलेगी। ओके, तो रजिस्टर करके अपना देखेंगे। बाकी अंदर वीलैन और ये सारी कॉन्फ़िगरेशन है। वीलैन सिंपल समझो कि एक स्विच है, उस पर वीलैन और सारी चीज़ें सेटअप करना है। वायरलेस सेटअप अगर कुछ है तो उसको आप यहाँ पे करेंगे। एक्सेस पॉइंट आपको कॉन्फ़िगरेशन दिखाया गया है, तो सारी चीज़ों को यहाँ पे जो भी अटैच है उनको आप मैनेज, मॉनिटर एंड सारी चीज़ें कर सकते हैं। तो ये सिंपल आपका सारा काम वही है, स्विच और एक्सेस पॉइंट और सारा वही है, बट कहीं ना कहीं ये क्लाउड बेस पर आ जाता है, जिसके थ्रू आप कहीं भी कहीं से भी अपने नेटवर्क को एक्सेस करके कॉन्फ़िगर मैनेज कर सकते हैं। तो ये एक स्टेप है, इसको देखेंगे। और firewall का जो कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे आपका है, firewall काफ़ी बड़ा सिलेबस है, बट हम लोग firewall को एटलीस्ट कॉन्फ़िगर करना देख लें क्या होता है कैसे होता है। बाकी कोई भी पॉलिसी रूल कुछ भी क्रिएट करना है वो सब आपको मिल जाएगा। तो सिस्को का firewall यहाँ पे कॉन्फ़िगर करने जा रहे हैं हम, और काफ़ी इंपॉर्टेंट लैब है ये, एडिशनल आपको लैब मिल जाएगा। तो इन प्रोडक्शन काफ़ी अच्छे से आप बहुत सारी चीज़ें मैनेज कर सकते हैं रिलेटेड सिक्योरिटी एंड एवरीथिंग। तो Cisco S A firewall, A S A adaptive security appliances, okay, तो ये डिवाइस है, मैं काम करता हूँ। Okay sorry, let me show Cisco A S A firewall, enter. Cisco S A firewall add करने के बाद आप यहाँ पे सिस्को का एक ऑफिशियल पेज मिलेगा, इसको ओपन करो, ए एस ए firewall को ओपन करो, दिस वन। सीरीज एंड कुछ भी मैं लर्न करने के लिए नहीं बोल रहा, you can just get all PDF detail और थियोरेटिकल डिटेल फ्रॉम here, और इसकी कॉन्फ़िगरेशन भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी, बहुत सारी इंफॉर्मेशन है। सो, ये हमारा एक Cisco S A firewall security मतलब हार्डवेयर है, सिक्योरिटी सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। और पर्टिकुलर हार्डवेयर आपको बहुत सारे ऐसे कॉन्फ़िगरेशन और ऑप्शंस यहाँ पे प्रोवाइड करता है। लाइक आप इसमें वीपीएन जैसी कॉन्फ़िगरेशन को मैनेज कर सकते हो। ओके, आप इसमें tunnels different different secure point के साथ क्रिएट कर सकते हो। इसमें राउटिंग आप इनेबल कर सकते हो, डिवाइस में आप इनबाउंड आउटबाउंड कनेक्शन को फिल्टर कर सकते हो, एसीएल रूल क्रिएट कर सकते हो, नेट की नेट इनेबल कर सकते हो, डीएचसीपी इनेबल कर सकते हो, वाइड एरिया कनेक्शन मैनेज कर सकते हो आप। ओके, तो एक पर्टिकुलर डिवाइस के थ्रू आप सारी चीजें कर पाएंगे। और यहाँ पे एक इसके बारे में दिया हुआ है, पर्टिकुलर आईपीएस, वीपीएन, ओके, सारी चीजें आपको सपोर्ट कर रहा है। इसमें traffic monitoring, bandwidth and multi site monitoring, सारी चीज़ों का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। हाई अवेलेबिलिटी, रेसिलेंसी और इन सारी चीज़ों के लिए अवेलेबल है। ओके, तो multiple physical virtual devices and servers को भी ये क्या करता है, कनेक्ट करके मैनेज मॉनिटर करने में हेल्प करता है। कंप्लीट आप अपने नेटवर्क इन्वायरमेंट की ट्रैफिक को मॉनिटर कर सकते हो। लेकिन आपको अगर हार्डवेयर बेस्ड firewall एक्सेस करना है तो आपको एक टूल मिलेगा, उसको लाइसेंस लेना पड़ेगा, जो कि है सिस्को एएसडीएम लॉन्चर। ओके, तो जो सिस्को एएसडीएम लॉन्चर है इसके थ्रू आपको एक्सेस करने को मिलेगा इन प्रोडक्शन जब भी आप इसके बारे में जाएंगे। सिस्को एएसडीएम लॉन्चर, जब आप अपना सिक्योरिटी टूल या हार्डवेयर firewall एक्सेस करेंगे तो ये पर्टिकुलर लॉन्चर आपको उसके साथ डाउनलोड मिल जाएगा। और जैसे ही आपका डाउनलोड, मतलब without downloading this particular tool आप इसको यूज ही नहीं कर सकते, राइट। अपने firewall को आप एक्सेस नहीं कर सकते ग्राफिकल इन्वायरमेंट में। तो Cisco S D M launcher is most important. Okay, तो इसको डाउनलोड कर सकते हो आप, इधर सिस्को एसडीएम डाउनलोड और ये सारे ऑप्शंस हैं, यहाँ पे जाएगा। बट डायरेक्ट डाउनलोड का ऑप्शन और ये सारी चीज़ें नहीं मिलेंगी, ऐसे five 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 sorry double five double zero series के लिए दिया हुआ है। और यहाँ पे कुछ डाउनलोडिंग और इसके लिए ऑप्शन है, बट इसके लिए आईडी सिस्को की क्रिएट करके और सारी चीज़ें जाना होगा। और इन लोगों ने जो भी अपना फीडबैक दिया हुआ है पर्टिकुलर इसको लेकर, क्योंकि जब आप सिस्को एसडीएम लॉन्चर को अपने मशीन पर सेटअप करते हो तो ये कंपेटेबल नहीं होता बहुत सारे ऐसे वर्जन और इसके साथ। तो कह रहा है कि अगर एसडीएम लॉन्चर आपके पीसी पर प्रॉपर इंस्टॉल नहीं है, लॉन्च नहीं हो रहा है, प्रॉब्लम कर रहा है, तो इसकी सेटिंग्स यहाँ पे इसके आर्टिकल्स पे एक बार जरूर विजिट करेंगे तो बताएगा कि क्या करना है, कैसे करना है, पहले डाउनलोड करो, क्या करो, सब कुछ। तो ये यहाँ से डाउनलोड ही नहीं करना, जब आपका हार्डवेयर firewall एक्सेस होगा ब्राउजर पे डायरेक्टली, तो वहाँ पे आपको दो टूल मिलेगा डाउनलोड सॉरी एक्सेस करने के लिए या डाउनलोड करने के लिए। एक मिलेगा आपको जावा का एक टूल एप्लीकेशन को रन करने के लिए, और एक मिलेगा आपको एसडीएम लॉन्चर। फिर दोनों टूल एक साथ मिलके फिर एसडीएम लॉन्चर को ऑन कर देंगे, और जैसे ही आपका एसडीएम लॉन्चर ऑन होगा इस तरीके से ये दिखेगा, जैसे मेरे डिवाइस पर यहाँ पे लॉन्चर ऑन है।
तो मेरे पास एक हार्डवेयर firewall भी है, तो मैं यहाँ से उस firewall को एक्सेस कर सकता हूँ, उसका यूज़र नेम और उसका पासवर्ड अप्लाई कर दूंगा और जस्ट ओके कर दूंगा। मेरा firewall इस लॉन्चर के थ्रू क्या हो जाएगा, एक्सेस हो जाएगा और हम पूरी तरीके से उसको कॉन्फ़िगर मैनेज कर सकते हैं। कॉन्फ़िगरेशन मैनेज आप चाहे ग्राफिकल इन्वायरमेंट में करिए, ग्राफिकल इन्वायरमेंट में आपको काफ़ी ज़्यादा टूल मिलेगा, काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन मिलेगा। कमांड लाइन इंटरफेस में आपको कंप्लीट टूल मिलेगा, बट सारी कमांड्स आपको याद करना पड़ेगा। तो होप अगर आपने डीएचसीपी की कमांड्स याद रखा हुआ है, आपने राउटिंग के लिए राउटर रिप, राउटर आईपी रूट, ये सारी कमांड्स अगर आपने याद रखा हुआ है, ट्रबल शूटिंग कमांड्स याद रखा हुआ है, नेट की कमांड याद रखा हुआ है आपने, डीएनएस की कमांड्स याद रखा हुआ है, एचटीटीपी का अगर आपने कोई कॉन्फ़िगरेशन है, सिंपल एचटीटीपी इनेबल सर्वर की कमांड्स होती है वो इनेबल किया हुआ है, एसएसएच इनेबल करने की कमांड्स याद किया आपने, टेलनेट का कमांड याद रखा हुआ है, तो सब सारी कमांड्स आप इस सॉफ्टवेयर पे अप्लाई कर सकते हो। बहुत कॉमन सा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। और Cisco S D M sorry Cisco firewall जो है, या कोई भी हार्डवेयर बेस्ड firewall, आप पालो ऑल्टो पढ़ो, फोर्टिनेट का पढ़ो एंड अनदर जितने भी आप सोफोस वगैरह में जाते हैं, तो सारी firewall की कॉन्फ़िगरेशन आप टू सिमिलर होती है, उनके अंदर फीचर सिमिलर होते हैं, बट किसी में थोड़ा सा easy to manage, easy to use कुछ अच्छा हो जाता है, कुछ ज़्यादा स्ट्रॉन्ग प्रोडक्शन बहुत सारे फीचर्स प्रोवाइड कर देता है, किसी में उतना नहीं होता। यही है जैसे कि मार्केट में मोबाइल खरीदने जाओ तो बहुत सारे मोबाइल हैं अवेलेबल मार्केट में, लेकिन सभी का कुछ स्पेशल फीचर है। तो मान लिया कि मुझे काफ़ी ज़्यादा सिक्योरिटी चाहिए तो मैं आईओएस की डिवाइस ले लूँगा। किसी को ज़्यादा सिक्योरिटी नहीं, बस काम चलना चाहिए सारी चीज़ें, है ना, तो वो एंड्रॉयड ले लेगा और सारे फीचर यूज़ करेगा, है ना। और किसी और को कुछ और चाहिए, तो इस हिसाब से यहाँ पे जो भी आप सिस्को के फायरवॉल्स और ये सारी चीज़ें यूज करते हो, इनकी सीरीज और सारी चीज़ें देख सकते हो। प्रोडक्ट में आ जाएंगे, प्रोडक्ट एंड टेक्निकल सपोर्ट, तो मे भी यहाँ पे आप आएंगे तो बहुत सारे प्रोडक्ट ब्रांच के लिए और बहुत सारे ऑप्शंस मिलेगा। यहाँ ढूंढना पड़ेगा थोड़ा सा, लाइक तो ये मिल जाएगा सिस्को प्रोडक्ट एंड सर्विसेज और ओके सिस्को एस से fire power series, firewall fire power series list, बस मैंने ऐसे लिखा। एंड हाँ जी, ये यहाँ पे double five double zero series का ये दिखा रहा है।
तो ऐसे आप सीरीज देख सकते हो, मल्टीपल्स ऑफ सीरीज हैं। ओके, एएसडीएम के लिए यहाँ पे टूल है, डाउनलोड कर सकते हो। तो कोई भी आप लिंक पर जाकर इसके बारे में पढ़ सकते हो, पूरा मॉडल एंड एवरीथिंग, सारी चीजें क्या है कैसे सपोर्ट कर रहा है। तो अगर कभी कोई पर्टिकुलर मॉडल को लेकर आपको कुछ देखना है, उसका कुछ कॉन्फ़िगरेशन पार्ट मैनेज करना है, तो सारे मॉडल्स एंड बहुत सारे सीरीज यहाँ पे आप देख सकते हो, स्क्रॉल करते रहो। ओके, तो सारी चीजें यहाँ पे मैनेज मेंटेन करने का ऑप्शन मिल जाएगा, पीडीएफ ब्लैंक फाइल मिलेगी, सारी चीजें आप देख सकते हैं। ओके, तो ये हमें एक गाइडलाइन मिल जाता है। वन मोर थिंग, अगर हाँ, ये सारे ऑप्शंस आप देख सकते हो कि इसमें क्या सपोर्ट कर रहा है, टाइम आउट की सेटिंग है तो क्या है कैसे, सब कुछ एसडीएम से लॉन्च करने के बाद आपको मैनेज करने को मिलेगा। तो हम लोग कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं और कैसे क्या है मैनेज करते हैं। फायर पावर सीरीज अगर आप देखेंगे तो थाउजेंड सीरीज भी इधर है, ट्वेंटी वन सीरीज भी है, अनदर यहाँ पे नाइन प्रोडक्ट आपको मिल जाते हैं, नाइन थ्री जीरो जीरो का भी सीरीज है। तो हर एक firewall, A S A firewall और इसके बारे में जो भी पढ़ना है तो ये आप देख सकते हो, गाइड एंड सब कुछ मिलेगा विजिट करके। तो firewall बेसिक अगर हम लोग अपने कंप्यूटर सिस्टम पे देखें मैनेज करना, जो कि सॉफ्टवेयर बेस्ड firewall है, तो ये कितना हमें कंट्रोल प्रोवाइड करता है। अगर आपने सॉफ्टवेयर बेस्ड firewall मैनेज किया होगा, रूल पॉलिसी क्रिएट किया होगा लाइक सिस्टम एंड सिक्योरिटी, और यहाँ पे विंडोज डिफेंडर, एंड इसके अंदर अगर मैं एडवांस में आ जाता हूँ, एडवांस में आने के बाद मुझे यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा like inbound and outbound security. Inbound security होता है यानी कि बाहर की ट्रैफिक अंदर जो आ रही है, है ना, उसको किस तरीके से रिएक्ट करवाना है, उसको अलाउ करना है, डिनाई करना है। आउटबाउंड की जो सिक्योरिटी होती है इस अलाउ कि हमारे लोकल आईपी यानी कि लोकल कंप्यूटर सिस्टम जो इनसाइड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, प्रोडक्शन में है, उसको बाहर भेजने के लिए कैसा रूल क्रिएट करना है, तो आउटबाउंड की पॉलिसी यहाँ पे क्रिएट करते हैं। And you can just create new policy. Policy create करने के लिए आपके पास यहाँ पे सारा ऑप्शन मिल जाता है, लाइक कस्टम सेलेक्ट करके आप नेक्स्ट कर सकते हैं, ब्राउज कर सकते हैं पाथ को कि पर्टिकुलर प्रोग्राम को ब्लॉक करना है, सभी प्रोग्राम को ब्लॉक करना है, कोई प्रोग्राम है जैसे मेरा यहाँ पे क्रोम है, क्रोम को मुझे ब्लॉक कर देना है, ये एक्सेस ना हो, नेक्स्ट करना है। अब यहाँ पे प्रोटोकॉल किस आईपी के लिए, किस प्रोटोकॉल के लिए ब्लॉक करना है, तो यहाँ पे आप दे सकते हो। और अगर कस्टम आपको लेकर चलना है तो यू कैन सेलेक्ट कस्टम और यहाँ से पर्टिकुलर पोर्ट नंबर दे दो कि हमारा जो फायर गूगल क्रोम है ये पोर्ट नंबर 443 या पोर्ट नंबर 4565 और समथिंग ऐसे 11025 ऐसे जितने भी नंबर ऑफ पोर्ट्स हैं इसको एक्सेस ना कर पाए। तो यहाँ सभी चीज़ों को आपको अप्लाई करना होगा। ओके, या सिंपल यहाँ से पर्टिकुलर प्रोटोकॉल दे दो कि भाई जब मुझे फोर फोर थ्री को ही ब्लॉक करना था, तो मेरा यहाँ पे कोई एच टी टी पी प्रोटोकॉल है तो एच टी टी पी के लिए नहीं है तो यहाँ पे टी सी पी को कर देते, क्योंकि एच टी टी पी इसी प्रोटो इसी पर्टिकुलर डेटा पे कैरी करता है, टी सी पी यू डी पी ले लेंगे एंड देन यहाँ से
सर अगर यूडीपी लेते हो तो क्या इसमें वीडियो नहीं चलेंगे सर?
यस यस, तो जो भी स्ट्रीमिंग है वो आपका स्टक कर लेगा, ठीक है। जो भी पर्टिकुलर प्रोटोकॉल का काम है वो रुक जाएगा।
ओके।
ओके, तो जैसे मैंने यहाँ पे अभी सिंपल ये ले लेना है कि ठीक है टीसीपी तुम एक्सेस नहीं कर सकते, पर्टिकुलर पोर्ट भी स्पेसिफाई करना है तो दे सकते हो, जैसे यहाँ पे कॉमा कॉमा देके कि टीसीपी आपके इतने नंबर पोर्ट से एक्सेस नहीं होगा, उसके अलावा किसी अदर पोर्ट पे आप गए तो एक्सेस होगा, राइट। समझ में आया? तो ये प्लान करना होता है। एनी कर देंगे तो मतलब कि ए टू जेड किसी भी तरीके का एक्सेस गूगल क्रोम नहीं कर पाएगा नेटवर्क में, राइट। तो जस्ट आपको सेलेक्ट करना है एंड कह रहा है कि किस आईपी को, अब मैंने कौन सा सेलेक्ट किया आउटबाउंड, कि मैं अपने कंप्यूटर से गूगल क्रोम का यूज करके बाहर क्या सेंड कर सकता हूँ क्या नहीं कर सकता हूँ। तो मैंने क्या बताया कि सब कुछ ब्लॉक कर दो, और कह रहा है कि बाहर की कौन सी आईपी एड्रेस बताओ, है ना। तो मैंने पर्टिकुलर एड्रेस तो है नहीं कि गूगल का पब्लिक आईपी दे देना है या कुछ ऐसा आईपी है तो, या कोई ऐसा हमारा टारगेट कंप्यूटर है तो उसको ऐड करना है। हम चाहते हैं कि एनी मतलब सभी को ब्लॉक कर दो, सभी को आपको सेलेक्ट नेक्स्ट करना है, ब्लॉक कनेक्शन करना है, और जस्ट यहाँ से नेक्स्ट करके इसका रूल क्रिएट कर देंगे। लाइक मैंने लिख दिया Chrome block and just finish कर दिया। उसके बाद गूगल क्रोम पे आएंगे तो आपका इंटरनेट एक्सेस नहीं होगा। जस्ट आपको से, सेव कर देना है एंड गूगल क्रोम पे अभी तक जो आप देख रहे थे ऐसे कि यहाँ पे हमारा ये ब्राउजर एक्सेस हो रहा है या सर्विस एक्सेस हो रहा है, तो पर्टिकुलर कनेक्शन हमारा ब्लॉक हो जाएगा। firewall का यही काम ही है कि आप ट्रैफिक फिल्टर करो। आप देख रहे हो ना यहाँ पे एक डेटा फिल्टर हो गया और पर्टिकुलर हमारा डेटा सॉफ्टवेयर बेस्ड फिल्टरिंग मैंने किया यहाँ पे और हमारा ब्लॉक हो गया। दोबारा से इसको इनेबल करना है तो वो कि आपको इसको डिलीट करना पड़ेगा। जस्ट आप डिसेबल कर दो रूल को और इसको डिलीट कर दो, है ना। डिसेबल करके छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ से दोबारा से आप ओपन करेंगे तो आपका एक्सेस होगा। तो सिंपल firewall में बहुत सारे ऐसे ऑप्शन यहीं पे मिल जाते हैं आपको। एडवांस firewall पे जो कॉन्फ़िगर मिलेंगे वो वो यहाँ पे भी मिल जाएंगे, लेकिन लाइव मॉनिटरिंग और ये सब नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे हमें एक firewall मिल जाता है डबल फाइव जीरो फाइव का, पचपन जीरो पाँच, है ना। आप इस सीरीज के firewall को यहाँ से कॉन्फ़िगर एंड मैनेज कर सकते हो। तो double five double zero series, okay, मैं इसका एक कॉन्फ़िगरेशन आप लोगों को करा देता हूँ।
और firewall मेन चीज इसके बस एक डिवाइस पे सारी कॉन्फ़िगरेशन सारी चीजें मैनेज कर सकते हो। बट थोड़ा सा मैं वैन तक का कनेक्शन स्टेब्लिश कर दूं कि पॉलिसी हमारा अलाउ डिनाई भी करने को मिल जाए या बाहर का कनेक्शन भी हम लोग देख लें तो बेटर है। बाकी कॉन्फ़िगरेशन तो बस इसी पर जाकर कॉन्फ़िगरेशन हम लोग कर सकते हैं, है ना। इसका सी एल आई ओपन करके इस पे जो भी कमांड और सारी चीज़ें सब मैं दिखा सकता हूँ। बट बेटर है कि मैं स्टार्टिंग से बिल्कुल लेकर चलूँ और आपको कुछ एडिशनल चीज़ें दिखा पाऊँ। तो मैं थोड़ा सा इसको जूम करता हूँ और मैंने यहाँ पे सिंपल एक, आ, आप यहाँ से चाहो तो स्विच वगैरह यूज़ करो, firewall को जिस लोकेशन पे इम्प्लीमेंट करना है कर सकते हो। मैंने थ्री डिवाइसेस ले लिया, मैं एक राउटर भी यहाँ पे ले लेता हूँ, four three two one series कोई भी ले लो आप। और मैं बाहर एक सर्वर ले लेता हूँ जो कि मेरा गूगल का सर्वर है। हम्म, अभी के लिए मैं मान लेता हूँ ये sikholive डॉट कॉम है। और sikholive डॉट कॉम के लिए मैं एक आईपी अप्लाई कर देता हूँ। सिंपल राउटिंग मैं कर रहा हूँ, कुछ भी अलग नहीं पढ़, समझने को मिलेगा आपको, लगेगा कि बिल्कुल जितना हम लोगों ने प्रीवियस पढ़ा हुआ है बस उसी को हम लोग एज अ सिक्योरिटी firewall के अंदर कॉन्फ़िगरेशन करना सीख रहे हैं उन्हीं सारी चीज़ों को। ओके, तो one seventy two one sixty eight मैं कोई भी एक आईपी दो, two zero two five six two one five dot two मैंने कर दिया। इसका सबनेट मास्क दे देना है कोई भी एक आईपी देने के बाद, एंड इसका gateway two zero two five six two one five dot one कर दिया, दिस इज गेटवे। और मैं इस स्विच को क्यों यहाँ पे रख रहा हूँ, हटा देता हूँ, थोड़ा सा कम डिवाइसेस रहेंगी तो आसानी से समझ में आएगा। तो मैंने डायरेक्टली इसको इधर रूट किया, firewall को डायरेक्ट राउटर से कनेक्ट कर दिया एंड देन इन सारी डिवाइसेस को मैंने इधर कनेक्ट कर दिया, सिंपल। ओके, आप firewall अप्लाई करके भी कॉन्फ़िगर कर सकते हो, राउटिंग करा सकते हो, डायरेक्टली हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बट राउटर जब है तो फिर हम लोग ऐसे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। ओके, यहाँ पे हमारा जो आईपी आ जाएगा two zero two five six two one five dot one, क्योंकि गेटवे मैंने इधर के लिए वाइड एरिया के लिए यही दिया हुआ है। तो लोकल एरिया के लिए मुझे एक आईपी देना पड़ेगा। ध्यान देना आईपी मैनेजमेंट यहाँ पे क्या होगा, मैंने one ninety two one sixty eight zero dot one ये दे दिया, ये हमारा इनसाइड आईपी है और इनसाइड आईपी है स्लैश ट्वेंटी फोर पर रन कर रहा है। तो मैंने बस इस पोर्ट को ये आईपी दे रखा है। ओके, ये हमारा हो गया, ये हमारा इधर के लिए हो गया, इस पोर्ट के लिए ये है। लेकिन यहाँ पे आप ध्यान देना कि मैंने यहाँ पे तीन क्लाइंट तो मैंने कनेक्ट कर दिया है, इन तीन क्लाइंट को आउटसोर्स जो कर रहा है यहाँ पे आप देख सकते हो E T zero slash zero कर रहा है। तो ये जो हमारा आईपी होगा, मतलब देखो हमारा जो firewall है ये वीलैन भी सपोर्ट करता है, यानी कि स्विचिंग से लेकर राउटिंग तक के प्लस सिक्योरिटी तक के सारे फीचर इसके अंदर अवेलेबल होते हैं। ओके, तो firewall को सिंपल कॉन्फ़िगर करने से पहले उसकी कुछ बेसिक नीड्स समझते हैं, कॉन्फ़िगरेशन समझते हैं। firewall को मैं यहाँ पे थोड़ा सा दिखाता हूँ जीयूआई लेवल पे कि कॉन्फ़िगरेशन में आने के बाद इसके जितने भी पोर्ट हैं, आप देखो यहाँ पे सेटिंग में क्या दिया हुआ है कि आपका एएसए firewall है और जीरो स्लैश जीरो आपका एक वीलैन में एक्सेस है। बाय डिफॉल्ट यहाँ पे दो वीलैन होते हैं, वीलैन वन एंड टू। आप यहाँ पे देखो VLAN one and two, VLAN one inside का एड्रेस होता है और वीलैन टू आउटसाइड के लिए होता है। समझ में आया सबको, है ना? तो आपकी जो firewall होगी ना उस पर दो वीलैन एक्सेस मिलेंगे, VLAN one and VLAN two. VLAN one जो होगा ये हमारा इनसाइड के लिए होगा, यानी कि फर्स्ट वीलैन इनसाइड के लिए होगा, और वीलैन टू जो हमारा होगा आउटसाइड के लिए होगा। तो आपको याद रखना है और उसके अकॉर्डिंग इन सारे पोर्ट को मैनेज करना है, अदरवाइज आप पूरा कॉन्फ़िगरेशन राउटिंग सब कुछ कर देंगे, थोड़ी सी कमी की वजह से आपका वीलैन मिसमैच होगा और फिर आपका डिपार्टमेंट वाइज और ये सब कम्युनिकेशन नहीं होगा। तो सभी को अगर मान लिया कि इसको वीलैन वन में रखना है, इसको वीलैन टू में रखना है, या बाहर का कनेक्शन वीलैन टू में है, इधर वीलैन वन में है, मैनुअली कुछ भी कर सकते हो, बट बाय डिफॉल्ट जो है उसको समझ लो पहले। ओके, तो जो हमारा टॉप पर है, ऊपर है इधर, ये हमारा वीलैन टू है, वीलैन टू, और वीलैन टू है तो मैं वीलैन टू को एक आईपी दे देता हूँ कि भाई तुम जो काम कर रहे हो वो आउटसाइड के लिए ट्रैफिक हैंडल कर रहे हो, आउटसाइड की ट्रैफिक मैनेज कर रहे हो। सो आउटसाइड ट्रैफिक हमारा इधर से जा रहा है firewall से, T R A F F I C. And, uh, फिर मैंने क्या किया, इनसाइड के लिए हमारा एक, uh, इधर, इधर मान लिया इन सभी क्लाइंट के लिए इनसाइड नेटवर्क जो हमारा चल रहा है या इनसाइड ट्रैफिक जो हमारा है, इसके लिए हम एक, uh, DHCP सर्वर लेकर चलेंगे, DHCP IP रिक्वेस्ट लेंगे from, uh, firewall, firewall and, uh, firewall से DHCP कुछ भी इनेबल कर दो। 172 का नेटवर्क मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, one seventy two one sixty eight zero dot ten से लेके one seventy two dot one sixty eight dot zero dot twenty तक कोई भी ऐसे एक रेंज ले लिया आपने। तो बस यही थोड़ा सा टोपोलॉजी मैनेजमेंट और सारी चीजें देखना है, firewall कहीं पर भी इंप्लीमेंट करके बस इसकी कॉन्फ़िगरेशन आपको करना होगा। तो इतना समझ में आया मैंने क्या मैनेजमेंट भी किया। ये हमारा आउटसाइड पोर्ट हो गया, ये हमारा इनसाइड का पूरा का पूरा काम हो गया, और इधर हमारा राउटर का काम चल रहा है, ये हमारा इनसाइड ट्रैफिक लेकर आ रहा है, है ना, लोकल एरिया की आईपी है, ये हमारा वाइड एरिया के लिए कनेक्शन जा रहा है, और इस नेटवर्क में हमने यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर दिया। अब एक एक डिवाइस को हम लोग आईपी कॉन्फ़िगर करते हैं और firewall की कॉन्फ़िगरेशन स्टार्ट करते हैं। बट जितना कॉन्फ़िगरेशन अभी तक आप करके आए हो उसको तो पहले कर लो। आप देखो two zero two five six two one five dot two, okay, and just मैंने यहाँ पे एक गेटवे दे दिया two zero two five six two one five dot one. DNS server मैं यहाँ पे देना चाहता हूँ two zero two five six two one five dot Five six dot two one five dot, अगर मैं कहीं आईपी कुछ लिख दूं उधर उधर तो याद रखना। ये मैंने कर दिया, बस इतना हो गया। और मैं इसको एज अ सर्विस में आकर एच टी टी पी और इसका थोड़ा सा एडिटिंग करते हैं। यहाँ पे जो फॉन्ट साइज है फोर कर लेते हैं। कलर ब्लू है तो ब्लू से मुझे आ, वो नहीं है, मुझे रेड कर लेना है। और फॉर एग्जांपल हमारी जो साइट है वो sikholive dot com as a represent करना है। कोड आप यहाँ welcome to Cisco live batch और इसको सेव कर दिया, यस कर दिया। अब मुझे इस एच टी टी पी सर्वर मैंने यहाँ पे इनेबल किया, जानते हो क्यों? क्योंकि एच टी टी पी का रूल भी मैं आप लोगों को दिखा दूं कि कैसे कॉन्फ़िगर क्या होता है, वो सारी चीज़ें हो जाएंगी, राइट। और अभी मैं यहाँ से इस क्लाइंट से अगर, अभी तो कोई एक्सेस ही नहीं होगा क्योंकि कहीं कोई कॉन्फ़िगरेशन ही नहीं है।
तो फोर्टी एट जी वाई से करा थोड़ा।
अच्छा ओके, कोई नहीं, देखो कैसे मैनेज होता है। तो मैंने फिर से मैं बता दूं, सारी सी एल आई सिमिलर होती है, चाहे कोई भी वेंडर आप लेकर चलो, थोड़ा कॉमन सा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। विद क्वेश्चन मार्क आप उसको समझ सकते हो। ओके, तो आ जाते हैं अपने firewall पर और सबसे पहले इस firewall से कॉन्फ़िगरेशन स्टार्ट करते हैं। firewall पे आप C L I mode open करो और जब भी आप रियल डिवाइस firewall एक्सेस करोगे वहां पर भी सेम आपको कॉन्सेप्ट देखने को मिलेगा। जब आप एग्जिट करके एनेबल करेंगे तो ये आपसे पासवर्ड बोलेगा। रियल डिवाइस पर भी आपको पासवर्ड ब्लैंक रखना और एंटर कर देना है, कुछ भी नहीं देना है। कॉन्फ़िगरेशन टी कर देंगे, आप यहाँ पे आ जाएंगे। सेम प्रोसेस आप एग्जिट करके देखो, सो स्पेस क्वेश्चन मार्क लगाकर सारी कॉन्फ़िगरेशन लिस्ट आपको मिल जाएगी, क्या करना है कैसे करना है। कॉन्फ स्पेस टी, आपको वही राउटर वही स्विच की सारी कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे मिलेगी, वही कमांड्स आपको देखने को मिलेगी। क्वेश्चन मार्क लगाने के बाद यहाँ पर भी triple A access group access list boot D S C P D enable disable whatever name I P version four interface, सारी वही कमांड है, राइट। कुछ भी अलग आपको नहीं देखने को मिलेगा। N T P NAT, okay, user name, okay. तो यहाँ पे बट यहाँ पे कुछ एडिशनल अलग सिक्योरिटी बेस की कुछ चीजें दिख रही होंगी, लाइक टनल, वीपीएन, व्हाटएवर, ये सब।
अगर मुझे यहाँ पे सो स्पेस वर्जन एंटर करना है तो ये वर्जन चेक करके दिखा देगा। एंड आप अपनी firewall पर जहाँ कहीं भी जिस भी प्रोडक्शन में काम कर रहे हैं वहाँ पे मैनेज कर सकते हो कि आपकी पर्टिकुलर firewall क्या-क्या चीज़ें मैनेज कर रही है। लाइक यू कैन सी कि इसमें वीलैन अवेलेबल है, डीएमजेड रिस्ट्रिक्टेड है यहाँ पे। ओके, क्या चीज़ आपको इनेबल है, तो यहाँ पे डीएमजेड वीलैंस वीलैन थ्री अवेलेबल है, ड्यूअल आईपीस के लिए डिसेबल है, you can not configure. Okay, particular option. Trunk port zero भी है, host port okay inside ten आप इनेबल कर सकते हैं, फेल ओवर नहीं कर सकते, इसके अंदर नहीं अवेलेबल है। बाकी वीपीएन ये सब इनेबल है, डिसेबल आपका एनी कनेक्ट भी आपका यहाँ पे नहीं होगा। ओके, एनी कनेक्ट मतलब वीपीएन के एप्लीकेशन के लिए नहीं सपोर्ट है यहाँ पे। तो ये देगा कि पर्टिकुलर सीरीज जो firewall की है उसके अंदर क्या-क्या मिल रहा है, उस वर्जन में क्या-क्या मिल रहा है, पूरा डिटेल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। ओके, तो सिस्को एनी कनेक्ट यहाँ पे देखो डिसेबल, इसलिए मैंने कहा यहाँ पे आपको एनी कनेक्ट एक्सेस नहीं मिलेगा। ओके, तो क्योंकि यहाँ पे डिसेबल है। तो ऐसे करके यहाँ पे है सीरियल नंबर आप यहाँ पे देख सकते हैं और अपनी सीरियल नंबर का एक की आप देख सकते हो, क्योंकि firewall बिना की के या बिना लाइसेंस के एक्सेस नहीं होगा। And without licence you can not get complete feature. Okay, complete feature मिल ही नहीं सकता आपको। तो जब भी हमें फीचर नहीं मिलेगा तो हम लोग कॉन्फ़िगरेशन नहीं कर पाएंगे, बट सिस्को ऐसे firewall यहाँ पे है, आप प्रैक्टिस कर सकते हैं कंप्लीट। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे दिखाऊं सो स्पेस। अब देखो एक चीज और, यहाँ पे आपको सो कमांड अप्लाई करना पड़ता था प्रिविलेज मोड पे, बट यहाँ पे सो स्पेस रनिंग कॉन्फ़िगरेशन और एंटर, तो मैं अपना कॉन्फ़िगरेशन मोड पे भी सो करके सारी कमांड चेक कर सकता हूँ, यानी कि प्रिविलेज मोड का ये जो वहाँ पे काम था वो यहाँ पे रनिंग मोड पे भी काम कर रहा है। ओके, तो ये एडिशनल कुछ है। होस्ट नेम सिस्को एस से है, एंटर करके आइए और यहाँ पे देखिए बाय डिफॉल्ट यहाँ पे firewall रूल बना हुआ है रिलेटेड डीएचसीपी वीलैन। तो मेरा यहाँ पे डीएचसीपी चल रहा है और इनसाइड सिक्योरिटी लेबल यहाँ पे दिया हुआ है। अब ये सिक्योरिटी लेबल क्या होता है, कोई बता सकता है what is security level?
Sir encryption का जो लेवल रहता है वही है ना?
Hmm, security level मतलब प्रायोरिटी, हम firewall का ट्रैफिक फ्लो किधर कराना चाहते हैं। तो firewall की ट्रैफिक इनसाइड से, यानी कि इनसाइड से आउटसाइड के लिए सेंड करवाया जाता है, है ना। ऐसा तो नहीं चाहेंगे कि आपके घर में बाहर के सभी लोग आ जाएं और अंदर वाले बाहर ना जा पाए, ऐसा तो नहीं चाहेंगे ना। firewall वही है सिमिलर, राइट, कि आपका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, आपका जो जोन है, आपका जो नेटवर्क है, उस पे आपने एक गेट कीपर लगा रखा है और इसका काम है वॉचमैन का कि ठीक है कोई भी ट्रैफिक अगर हमारे नेटवर्क में आ रही है तो मुझे उसको चेक करना है कि तुम्हें अलाउ किया गया है कि नहीं आने के लिए हमारे नेटवर्क में। कोई होस्ट हो सकता है, कोई गेटवे हो सकता है, कोई आईपी हो सकती है, कोई Facebook dot com, Google dot com, whatever, है ना, उनके एप्लीकेशन हो सकते हैं, चैट एप्लीकेशन हो सकते हैं, कुछ भी।
तो उस होस्ट को या उस पर्टिकुलर प्रोटोकॉल को अलाउ किया गया है कि नहीं ये firewall पे चेक करके अंदर आए। तो इसके लिए हमें दो लेबल तैयार करना पड़ता है, है ना। जो हमारा सिक्योरिटी लेवल होता है firewall का, दो तरीके से होता है। एक होता है सिक्योरिटी लेवल आपका, मतलब जीरो से लेके हंड्रेड तक होता है। अगर आपने जीरो दिया तो भी आपका जो सिक्योरिटी लेवल है सबसे डाउन होगा, और अगर आपने वन दे दिया तो समझ लो कि वन भी हंड्रेड के बराबर है, राइट। समझ में आया? जीरो के बाद अगर आप वन से लेके हंड्रेड तक की कोई भी वैल्यू देते हैं तो वो समझ लो, ऐसा नहीं है कि टू दे दिया तो सिक्योरिटी लेवल थोड़ा और ज्यादा, मतलब थोड़ा सा बढ़ेगा, हंड्रेड पर बहुत अ, ज्यादा है, है ना। तो जो सिक्योरिटी लेवल जीरो है वही सबसे माइनस है, और जैसे ही वन टू थ्री कुछ हुआ वो सबसे प्लस है, राइट। तो ये सारी चीजें हैं। अगर आपकी कंपनी में कोई वेब सर्वर चल रहा है, लाइक हमारी कंपनी में एक वेब सर्वर चल रहा है और मैं चाहता हूँ कि ये जो पर्टिकुलर वेब सर्वर है ये वर्ल्ड वाइड एक्सेस हो, क्योंकि ये वेब सर्वर है और एचटीटीपी सर्वर है, ये बाहर से कोई भी एक्सेस कर सकता है हमारे इस सर्वर को। और मुझे इसका firewall का सिक्योरिटी भी इनेबल करना है और firewall पे इसकी मॉनिटरिंग भी रखनी है और पैकेट वगैरह भी फिल्टर करना है। तो आप यहाँ पे इसका एक पोर्ट इसको दे सकते हो कनेक्ट करके, और इस पर्टिकुलर सर्वर को या वेब सर्वर को, एचटीटीपी सर्वर को, आईआईएस सर्वर को आप अपने firewall के डीएमजेड, डीमिलिटराइज्ड जोन, यानी कि एक 50 नंबर का सिक्योरिटी लेवल तैयार करके, यानी कि 50 मतलब दोनों तरफ से इक्वल ट्रैफिक, यानी कि बाहर और अंदर दोनों लोग इसको एक्सेस करना चाहेंगे, राइट। तो आप इसको डीएमजेड ऐड कर सकते हो। डीएमजेड एक डीमिलिटराइज्ड जोन क्रिएट होता है, लाइक सिक्योरिटी लेवल जैसे होता है वैसे हमारा इसका भी एक डीएमजेड क्रिएट करके ऐड किया जाता है। तो कभी डीएमजेड वगैरह पढ़ेंगे तो इसका आपको प्रॉपर कॉन्फ़िगरेशन मिलेगा, बट मैंने सर्वर ऐड किया, सिंपल आपको ऐड करके आईपी देना है। और जैसे मैं सिक्योरिटी लेवल यहाँ पे इन पोर्ट के लिए क्रिएट करूंगा वैसे आप डीएमजेड क्रिएट करके इधर दे देंगे। तो होप कि आपको उसका भी कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा। लेकिन हम लोग जितनी कॉन्फ़िगरेशन बढ़ाएंगे बढ़ जाएगी ज़्यादा, तो सब कुछ थोड़ा सा आराम आराम से पढ़ेंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा। ओके, तो पहले यहाँ पे देखो सिक्योरिटी लेवल जीरो हमें इनसाइड में देना है या सिक्योरिटी लेवल हंड्रेड देना है, किधर से देना है। मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि जो सिक्योरिटी लेवल है ना, ये आपके ट्रैफिक फ्लो को डिनोट करता है। अगर आपने सिक्योरिटी लेवल हायर दिया हुआ है तो हायर सिक्योरिटी लेवल हमेशा क्या होता है, हायर से ट्रैफिक हमेशा किधर होता है, लोअर की तरफ फ्लो होता है, है ना। ट्रैफिक हमेशा अगर सिक्योरिटी जोन की कहीं पे भी बात हो रही है तो हमेशा आपका security higher to lower flow होता है। ओके, यानी कि जीरो से हंड्रेड की तरफ नहीं, हंड्रेड से जीरो की तरफ होगा। तो हमें ट्रैफिक या सिक्योरिटी लेवल इनसाइड क्या देना पड़ेगा? हंड्रेड। और आउटसाइड के लिए क्या देना पड़ेगा?
जीरो।
जीरो। बाय डिफॉल्ट हमारा ये firewall क्या कह रहा है, आप देखो यहाँ पे कह रहा है इनसाइड सिक्योरिटी लेवल हंड्रेड है। अभी यहाँ पे आपने देखा था सिक्योरिटी लेवल बाय डिफॉल्ट हंड्रेड है, क्योंकि हमेशा ये डिफॉल्ट सेट रहता ही रहता है। आप इसको चेंज करना चाहें कर सकते हैं। आउटसाइड सिक्योरिटी लेवल जीरो है। और ऐसे ही आपका डीएमजेड वगैरह क्रिएट करना तो उसको भी कर सकते हो। तो पहले से जो हमारा रूल यहाँ पे सब बना हुआ है, ये डीएचसीपी वगैरह ये सारी चीजें, मुझे इसको चलाना ही नहीं है, मुझे पुराना सारा रिकॉर्ड डिलीट करना है। तो डिलीट करने के लिए मैं यहाँ पे लिख दूंगा इंटरफेस स्पेस वीलैन वन और वीलैन वन पे no IP add enter, interface space VLAN two no IP add enter, no IP DHCP और सॉरी नो आईपी यहाँ पे लिखना ही नहीं है, no DHCP and just DHCP का जो वैल्यू वहाँ पे था उसको कॉपी कर लेना है, या सिंपल नो डीएचसीपी एंटर, किधर गया ये कॉपी कर लो आप पूरा, कॉपी पेस्ट डीएचसीपीडी लिखकर enter and show space running configuration enter. अभी हम चेक करते हैं तो हमारा पूरा कॉन्फ़िगरेशन डिलीट हो गया है ना, ब्लैंक हो गया। तो मैंने पहले क्या किया, सारा कॉन्फ़िगरेशन अपने firewall का रिमूव कर दिया। सेकंड मुझे स्टार्ट करना है इनसाइड और आउटसाइड के लिए label. Interface space VLAN one, ये जो हमारा एरिया होगा इनसाइड, मैंने अभी पहले भी बता रखा है कि जो हमारा वीलैन वन है ये हमारा इनसाइड के लिए है और वीलैन टू जो हमारा है आउटसाइड के लिए। ओके, तो हम लोग firewall पे वीलैन वन क्रिएट कर रहे हैं, मतलब वीलैन वन को एक्सेस कर रहे हैं और इसको आईपी दे रहे हैं। अब हमारा यहाँ पे आईपी क्या चल रहा है, 172 का, तो 172 का जो नेटवर्क है या आपकी कंपनी में जो भी नेटवर्क चल रहा होगा उसको आपको यहाँ पे दे देना है। तो मैंने जस्ट अप्लाई करके नो शटडाउन कर दिया। कोशिश करना firewall पे कॉन्फ़िगरेशन के समय आप किसी भी स्टेप को मिस नहीं करना। अगर डीएचसीपी का काम करो तो उसको पूरा करो, नेट का कर रहे हो तो उसको पूरा करो, है ना। अगर जंप करके आप करेंगे तो मे बी स्टार्टिंग में जो एज अ फ्रेशर आप या एज अ मतलब कि बिगनर लेवल पे कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो बड़ी दिक्कत होती है, आपको समझ में नहीं आता कि अभी करना क्या, कौन सी कमांड अप्लाई करना है। तो हमेशा डीएचसीपी अगर मैं कॉन्फ़िगर कर रहा हूँ तो उसको पूरा कंप्लीट करके सारा स्टेप उसका डन कर दूँ, है ना। राउटर की तरह नहीं कि आप आईपी दे दो पहले, कुछ भी ऐसे कर दो, जो भी करो उसको पहले कंप्लीट करो। तो मैंने यहाँ पे वीलैन की आईपी दे दिया, नो शटडाउन कर दिया, और इंटर मतलब अभी लोकल एरिया का मैं ये पार्ट मैनेज कर रहा हूँ। और उसके बाद नो शटडाउन, क्योंकि वीलैन ऑलरेडी शटडाउन नहीं होता है, बट फिर भी आप नो शटडाउन अप्लाई कर दो। और यहाँ पे हमारा इनसाइड, ये जो हमारा एरिया है ये इनसाइड है, तो एक बार चेक कर लो कि आपका जो वीलैन वन है यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगाने पर क्या दे रहा है। तो यहाँ पे कह रहा है कि इंटरफेस मोड, अब यहाँ पे कुछ कॉमन ऐसे कुछ लिख के आ रहा है, तो डोंट वरी, आपको यहाँ पे ट्राई करना है नेम इफ, नेम इफ और word a name which, a name by which this interface will be referred in all other commands. Okay, तो मैं यहाँ पे इनसाइड लिख देता हूँ और एंटर कर देता हूँ। आपको एक नेम अप्लाई करना है इनसाइड का, और उसके बाद आपको यहाँ पे सिक्योरिटी लेवल देना है। सिक्योरिटी लेवल आपको पता ही है, हमें हंड्रेड अप्लाई करना है। और उसके बाद interface space E zero slash zero, मैंने ई जीरो स्लैश जीरो, ये ई जीरो स्लैश जीरो तो टॉप के लिए है, अभी मैं इनसाइड के लिए कर रहा हूँ। तो ये जो पोर्ट है ये पीसी का, यही बस समझना है, ध्यान से देखना। ये जो पीसी का पोर्ट है ई जीरो वन है, ये टू है, इसको थ्री मिला हुआ है। ओके, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया ई जीरो स्लैश वन। आप रेंज पूरा ले सकते हो। और स्विच पोर्ट एक्सेस वीलैन, क्योंकि बाय डिफॉल्ट अलग अलग वीलैन में एक्सेस होते हैं, तो वीलैन वन मैंने कर दिया। दूसरे वाले पोर्ट को मैंने कर दिया कि दूसरा वाला जो पोर्ट है वीलैन वन में एक्सेस हो जाए, तीसरा वाला जो पोर्ट है वो भी वीलैन वन में एक्सेस हो जाए, बस। तो तीनों पीसी जो हमारे हैं, अगर मान लीजिए कि कोई अनदर वीलैन टू में है तो उसको भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, there is no problem. But इतना करने के बाद आपको अपने firewall को वीलैन टू यानी E T zero slash zero भी कॉन्फ़िगर करके बताना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे अभी करता हूँ exit interface space VLAN two. तो कॉन्फ़िगरेशन मैंने बेसिक लैन एरिया से स्टार्ट किया है, फिर मैं वाइड एरिया और पॉलिसी के लिए जाऊंगा। तो वीलैन टू मैंने सेलेक्ट किया। अब वीलैन टू की आईपी क्या है, ऊपर टॉप पे लिखा हुआ है IP address one ninety two one sixty eight zero two two five five two five five two five five zero and then no shutdown. And no shutdown करने के बाद मुझे नेम इफ और आउटसाइड, ये आउटसाइड के लिए है ना, सिक्योरिटी लेवल मैं जीरो करता हूँ एंड uh, यहाँ पे interface space E zero slash zero, okay, and switch port access VLAN two. जैसा कि मैंने पहले वाले लोकल एरिया के लिए वीलैन वन के लिए किया था, वैसे ही मैंने इधर कर दिया। काफ़ी इजी है कॉन्फ़िगरेशन, यहाँ पे जो लिखा है वही वीलैन जो आपको अभी तक पढ़ाया जा चुका है वही सेम मैं कर रहा हूँ यहाँ, राइट। तो बस ऐड कर दिया।
होप कि इतना सब लोगों को क्लियर हो गया होगा। firewall पे वीलैन मैनेज हो गया, बस आपको अब आ जाना है अपने राउटर पर, कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट हो गया। राउटर पे आ जाना है एंड देन आपको राउटिंग इनेबल कर लेना है, देन पॉलिसी क्रिएट करना स्टार्ट कर देना, कैसा इनसाइड आउटसाइड ट्रैफिक आपको फ्लो करना है।
सर ये टोपोलॉजी में राउटर हमें चाहिए था वैसे?
जैसे कि अगर मुझे बाहर के इस सर्वर को एक्सेस करवाना है तो मैंने इसलिए यहाँ पे लगा दिया कि मैं अगर इस firewall पर कोई रूल क्रिएट करता हूँ इस होस्ट के लिए कि तुम्हें इसको एक्सेस करो या ना करो, है ना, लाइव रिजल्ट दिखाने के लिए तब मैंने लिया, बाकी मुझे इसकी जरूरत ही नहीं, मैं इधर ही करके दिखा देता सारा, है ना। दो कंप्यूटर इधर और दो,
ओके, तो मतलब एल थ्री डिवाइस लगा सकते थे कोई भी, या तो स्विच या राउटर हमारा।
हाँ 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 हाँ, तो लगा सकते हैं। और कंप्लीट टोपोलॉजी तभी होगी कि जब firewall हम क्यों पढ़ रहे हैं, ताकि हम बाहर की ट्रैफिक और अंदर की ट्रैफिक के बीच में पॉलिसी क्रिएट कर पाए, राइट। तो मैंने यहाँ पे एक वैन सर्वर इसलिए ले रखा है, राइट। अभी हम लोग इसको एक्सेस करेंगे, ब्लॉक करेंगे, इसके लिए रूल क्रिएट करेंगे, लाइक पिंग को ब्लॉक करेंगे, एचटीटीपी को, टीसीपी को, राइट। तो यही तो मेन हम लोग firewall पे एज अ पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन करते हैं। मेन काम होता है एज अ सिक्योरिटी इंजीनियर का now like to create policy, okay. Firewall का मेन फंक्शन ही है ये। तो हाँ, मैं कहाँ पे था, राउटर पे, राइट। तो राउटर पे मुझे आ जाना है और राउटर का होस्ट आर वन दे दिया, interface space F zero slash zero, I P address क्या है इसका, F zero slash zero, F zero slash zero है ही नहीं, तो interface G zero slash zero slash zero, इसका क्या है, IP address two zero two five six two one five dot one two five five two five five. आज सब लोग बिल्कुल अलर्ट रहना, है ना। देखो मैंने सिंपल राउटर की आईपी दिया, interface space G zero slash zero slash one, इसको भी नो शट डाउन किया, आईपी एड्रेस one ninety two one sixty eight zero dot one. ये सब चीज़ें तो आप लोगों को बताना ही नहीं पड़ेगा। तो मुझे यहाँ पे बताइए, इसके साथ डायरेक्ट यहाँ पे हमारा सर्वर कनेक्टेड है। अब कोई बाहर का नेटवर्क होता कंपनी का तो फिर हम लोगों को देखना भी पड़ता है ना, कोई साइट हमारी कनेक्ट है दूसरी तरफ तो उसका एस नंबर इन सारी चीजें लेकर हम कॉन्फ़िगर करते हैं। तो यहाँ पे क्या कोई राउटिंग इनेबल करना जरूरी है कि दूसरी तरफ राउटर है नहीं, डायरेक्ट वन राउटर से कम्युनिकेशन हो रहा है, तो राउटिंग की जरूरत है नहीं, तो हम लोग राउटिंग करने वाले नहीं है, है ना।
नहीं सर।
प्रोडक्शन में इसकी जरूरत पड़ सकती है, प्रोडक्शन में राउटिंग एंड वो एक्सटर्नल राउटिंग सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो एज एटलीस्ट अगर आपका एएस नंबर कोई शेयर है और परचेज किया हुआ है तो आपकी दूसरी ब्रांच का जो सर्वर है आप उसको भी चाहते हो इसके साथ कम्युनिकेट कर पाना तो ऐड कर सकते हो। अदरवाइज वैन सर्वर की आईपी सभी अवेलेबल होती है, राइट। और उनके होस्ट नेम या डीएनएस नेम होते हैं जिनको आप क्या कर सकते हो, इनके अंदर एंट्री कर सकते हो अपनी firewall के अंदर, जैसा कि अभी मैंने गूगल क्रोम और उसमें दिखाया था। तो मैंने यहाँ पे बस राउटर पे आईपी इनेबल कर दिया, बाकी राउटर पे आपको कुछ करना ही नहीं है। अगेन आपको आ जाना है अपने firewall पर, क्योंकि अभी इन कंप्यूटर्स को आईपी नहीं मिल रही है। आप मैनुअल आईपी दे सकते हो, अगर डीएचसीपी का स्टेप मिस करना है तो आप हटा दो, डीएचसीपी इस पे इनेबल मत करो। लेकिन अगर ये मैनुअल आईपी देने लगेंगे सभी तो प्रॉब्लम होगी ना। क्यों? क्योंकि प्रोडक्शन के अंदर हम सिक्योरिटी इनहेंस कर रहे हैं और कोई भी अपना नंबर चेंज कर पा रहा है, आइडेंटिटी चेंज कर पा रहा है, तो मतलब वो कुछ प्रॉक्सी और कुछ भी इनेबल करके फिर बाहर तक रीच कर सकता है, राइट। तो अगर हम सिक्योरिटी इनहेंस कर ही रहे हैं तो प्रॉपर उसके लिए प्लान करें कि हमारी टोपोलॉजी के अंदर या हमारे नेटवर्क में कैसे काम करना है। तो अगर ये जैसे कि मान लिया आप टेन के लिए पॉलिसी अप्लाई कर रहे हो, मैं ट्वेंटी से कुछ काम कर लूँ वीपीएन के थ्रू तो है ना, तो एटलीस्ट मुझे डीएचसीपी रिक्वेस्ट ऐड कर देना है कि मैनुअल कॉन्फ़िगरेशन का वो ऑप्शन ही ना दिखे। तो मैं यहाँ पे डीएचसीपी पे आके सबकी रिक्वेस्ट ऐड कर दूँ। बाय डिफॉल्ट अभी कोई सर्वर नहीं लाइव है, तो इसको 169 यानी कि अपीपा आईपी मिलेगा, automatic private internet protocol addressing address यहाँ पे मिल रहा है 169 से। तो मैं करता हूँ firewall को दोबारा से ओपन और firewall पे मैं इनेबल करने जा रहा हूँ डीएचसीपी सर्वर। अब देखो firewall पे आपने दो चीज इनेबल कर लिया, आपने सिक्योरिटी जोन क्रिएट किया, आपने वीलैन कॉन्फ़िगर किया और उसको एक्सेस कर लिया, थ्री स्टेप आपका हुआ। फोर्थ स्टेप आप यहाँ पे डीएचसीपी कॉन्फ़िगर करने जा रहे हो, जो कि सेम वैसे ही कॉन्फ़िगरेशन है जैसा कि हमारा प्रीवियस उसमें था। तो मैंने लिखा डीएचसीपीडी और मैं एड्रेस लिखूंगा। अगर आपको नहीं पता कमांड तो सिंपल क्वेश्चन मार्क लगा के देख सकते हो क्या क्या यहाँ पे दिया हुआ है। तो डीएचसीपी एड्रेस, डोमेन, डीएनएस सब यहाँ पे वही ऑप्शन है। डीएनएस आईपी दे दो, डोमेन आईपी दे दो, नेटवर्क आईपी दे दो। तो मेरा डीएचसीपी एड्रेस है वो one seventy two one sixty eight zero dot कहाँ से जीरो डॉट वन तो हमारा टेन से मुझे देना है, टेन से ट्वेंटी तक मैंने यहाँ पे लिख रखा है, तो मैं उसके अकॉर्डिंग ही देता हूँ टेन से। बस यहाँ पे यही एक एडिशनल ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, मैंने स्पेस नहीं दिया है। और one seventy two dot one sixty eight dot zero dot twenty और ये आईपी हमारा इनसाइड लिख देना है, एंटर कर देना है। किसके लिए अप्लाई हो? इनसाइड नेटवर्क के लिए। क्लियर है इतना? समझ में आया? अब मैं पीसी पे आता हूँ, देखता हूँ क्या मेरा डीएचसीपी कॉन्फ़िगर हो गया। डीएनएस सर्वर जाना है तो you can just type DNS and type DNS server IP. हो गया?
समझ में आया? तो मुझे डीएनएस भी अप्लाई करना था, और डीएनएस हमारे नेटवर्क में कौन सा चल रहा है? डीएनएस हमारे नेटवर्क में ये वाला चल रहा है two zero two five six two one five dot two. Okay, for example ये आपका डीएनएस सर्वर भी है, तो कैसे उसको अप्लाई कर सकते हो? DHCP space DNS space two zero two five six two one five dot two, enter कर दो, बस डीएनएस सर्वर अप्लाई हो गया। अब दोबारा से रिक्वेस्ट ऐड करके देखो, हो गया डीएनएस सर्वर भी। दूसरे वाले पीसी पे आ जाते हैं, desktop IP configuration and DHCP done. इधर भी हमारा हो गया, ट्वेल्व आईपी मिल रहा है, टेन से स्टार्ट हुआ है, है ना, इसको तो आईपी मिलना ही मिलना है, फिर थर्टीन, थर्टीन एंड सब कुछ ओके। तो बस हमारा डीएचसीपी भी हमारे firewall पे इनेबल हो गया। अब अगर हमारे क्लाइंट एक्सेस कर पाए बाहर के सर्वर को, क्या पॉसिबल है? तो मैं एक काम करता हूँ, इसको पहले वाले क्लाइंट पे कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करता हूँ एंड पिंग स्टेब्लिश करता हूँ two zero two five six dot two one five dot two, enter, unreachable है। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे पिंग अप्लाई करके छोड़ देता हूँ, हाइफन टी लगा के, ताकि कंटिन्यूअस मुझे रिप्लाई यहाँ पे देखने को मिले। और मैंने इस क्लाइंट को एज इट इज छोड़ दिया। अब इसको हम यहाँ से पिन कर देते हैं ताकि ये मुझे दिखता रहे। आ जाते हैं बाकी firewall की कॉन्फ़िगरेशन पर और रूल क्रिएट करना स्टार्ट करते हैं। आप समझ में आया कितना इजी है firewall, है ना? अगर आपने प्रीवियस सारी कॉन्फ़िगरेशन अच्छे से समझा है तो आपको कुछ नया करना ही नहीं है, राइट? अब यहाँ से पॉलिसी में देखो, या जो भी रूल वगैरह कुछ भी ऐसा आप क्रिएट करना चाहते हो या राउटिंग वगैरह इनेबल करना चाहते हो, तो भी मैं यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ कि अब firewall के थ्रू मैं राउटिंग इनेबल करके बाहर अपनी 172 की ट्रैफिक को 192 या बाहर कैसे शेयर कर रहा हूँ। तो स्टार्ट करें। तो डीएचसीपी सर्वर हमारा कॉन्फ़िगर हो गया, सब कुछ ओके हो गया। नाउ एग्जिट में कर, सॉरी सेम इस यहीं पर अगला मेरा कमांड अप्लाई होगा, लाइक रूट, रूट। अब मुझे रूट किधर कराना है ट्रैफिक को, इनसाइड की ट्रैफिक को रूट किधर कराना है, आउटसाइड।
आउटसाइड।
तो मैं यहाँ पे लिखूंगा, आपको इनसाइड भी मिलेगा, अगर बाहर की ट्रैफिक अंदर भिजवानी है तो भी आपको देखो यहाँ पे इनसाइड आउटसाइड दोनों मिल रहा है। ओके, यहाँ पे ध्यान दीजिए, इनसाइड आउटसाइड दोनों मिल रहा है, लेकिन मुझे बाहर की ट्रैफिक जब बहुत, मतलब कि अ, हमारी ब्रांच कोई बाहर है और उसके साथ कुछ ऐसा है कम्युनिकेशन, कोई डोमेन टू डोमेन ऐसे कन्वर्सेशन स्टार्ट करवाना था तो करना था, बट पब्लिक के साथ तो मैं कभी ऐसा नेटवर्क कॉन्फ़िगर नहीं करूंगा, बट अगर जरूरत है तो कर सकते हो, दोनों ऑप्शन अवेलेबल है firewall पर। तो मैं यहाँ पे इनसाइड नहीं आउटसाइड देता हूँ, रूट स्पेस आउटसाइड। और आउटसाइड के लिए मेरा जो रूट है वो क्या है, अब मैं क्यों बताऊं कि मेरा जो आउटसाइड का नेटवर्क है वो, सॉरी इनसाइड का वन वन सेवेंटी टू है, मैं चाहता हूं कि इनसाइड मेरा कोई भी नेटवर्क हो बाहर के नेटवर्क से रूट करे। अगर सिंगल होस्ट को आप चाहते हो रूट कराना तो आप यहाँ पे थ्री यानी टेन कंप्यूटर, इसको टेन आईपी मिला था, टेन को अलाउ करो। ओके, जस्ट इसको अलाउ करो, और किसके साथ अलाउ करना है, इसका सबनेट मास्क दे दो और इसका गेटवे दे दो। गेटवे क्या है हमारा, ओके। लेकिन मुझे एक होस्ट को नहीं करना है zero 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 space zero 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 जी, इन साइड के सारे होस्ट बाहर के नेटवर्क से रूट कर लें। एंटर कर दिया। रूट के लिए आईपी रूट जो आप उसमें करते थे ना, इसमें बस route outside, route outside, route outside, number of IPs, route outside, number of IPs, number of gateway, route outside, number of IP, route inside, number of IPs, number of gateway, किस किधर से आना है किधर से जाना है और उसकी आईपी दे देना है, बस। This is the routing process over firewall. Okay, तो ये कर देना है। तो ठीक है, हो गया firewall. अब इन केस अभी हमारा यहाँ पे टाइम आउट आ रहा है, बट अभी कनेक्शन नहीं है, टाइम आउट आ रहा है, तो ठीक है, हमें अपने इस राउटर पे कोई राउटिंग इनेबल करने की अभी जरूरत नहीं है। आगे देखते हैं, अगर इनेबल करना पड़ा तो हम लोग दोनों नेटवर्क को रूट कर देंगे। और आ जाते हैं अपने firewall पर। और अभी मुझे यहाँ पे मैंने राउटर का भी एक पार्ट मिस मतलब यहाँ पे छोड़ रखा है, ध्यान देना, अभी आप लोगों को बता दें क्योंकि लंबी कॉन्फ़िगरेशन है तो थोड़ा सा याद रहे। जैसे ये जो हमारा एरिया है राउटर का, ये मैं अभी राउटिंग रिप इनेबल करके या कोई अनदर राउटिंग इनेबल कर सकता हूँ अगर फाइनल मेरा रिप्लाई यहाँ पे अवेलेबल नहीं हो रहा है तो मैं इधर से अभी रूट करके देखता हूँ, राइट। तो याद रखना कि ये पार्ट मुझे याद दिला देना आप लोग, इधर राउटिंग हम लोग एक बार चेक कर सकते हैं करके, राइट। ओके, आते हैं firewall पर, वैसे उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैं यहाँ पे एक सबनेट क्रिएट करता हूँ ऑब्जेक्ट के साथ, लाइक ऑब्जेक्ट मुझे लिखना पड़ेगा यहाँ पे, मैं दिखाऊँ यहाँ पे ऑब्जेक्ट लिखने के लिए, या इधर देखो ऑब्जेक्ट के दो नेम है, ऑब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट ग्रुप। तो मुझे ऑब्जेक्ट यहाँ पे ऐड करना है तो ताकि मैं एक आ, जितने भी हमारे नेटवर्क जो इन्वेंट्रीज हैं, डिटेल्स हैं, इन सभी को मैं उस ऑब्जेक्ट में ऐड कर पाऊँ। तो पॉलिसी ऑब्जेक्ट मैं यहाँ पे क्रिएट करता हूँ। ओके, रूल ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के साथ मैं यहाँ पे स्पेस देता हूँ एंड देन यहाँ पे कह रहा है नेटवर्क बताओ, तो मैं नेटवर्क यहाँ पे दे देता हूँ। कोई भी मेरा एक नेटवर्क चल रहा है, लाइक sikholive चल रहा है, एंटर कर दिया। अब मैं ऑब्जेक्ट के अंदर आ गया और इसके अंदर मैं रूल क्रिएट कर दूं, बट मैं नहीं चाहता कि हमारा डायरेक्ट प्राइवेट आईपी बाहर जाए, तो मैंने क्या बताया कि you can just create NAT IP address. Okay, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ सबनेट, सबनेट अपना बता दो इसको क्या है, one seventy two dot one sixty eight dot zero dot zero space two five five two five five zero zero. Subnet मैंने ऐड कर दिया और मैं नेट इंप्लीमेंट करता हूँ और क्वेश्चन मार्क लगा के दिखाऊं तो यहाँ पे कह रहा है इनसाइड आउटसाइड क्या इनेबल करना है, एनी नहीं करना, ग्लोबल एड्रेस आपका जाने लगेगा। तो मुझे क्या करना है, <clears throat> अभी यहाँ पे इनसाइड आउटसाइड के लिए नेट इनेबल करना है। तो एक इनसाइड है तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ inside and again question mark, comma लगाना है क्योंकि यहाँ पे क्या दे रहा है, you can just type comma. तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ कॉमा और ऊपर भी यहाँ पे लिख के आ रहा होगा ऑब्जेक्ट कैसे अप्लाई करना है, किधर गया, ओके। तो ये है इनसाइड आउटसाइड और इसके लिए कॉमा अप्लाई करना है और यहाँ पे मैं लिख दूंगा outside O U T and S I D outside, bracket close कर दिया, राइट। एंड then मैं यहाँ पे टाइप कर दूंगा डायनेमिक और मैं यहाँ पे interface, by default dynamic interface पर ये अप्लाई हो जाए। और डायनेमिक नेट मैंने यहाँ पे अपने इस पर्टिकुलर इंटरफेस पर अप्लाई कर रखा है, फाइनल डन हो गया। एंड उसके बाद मुझे यहाँ पे नेटिंग भी इनेबल कर दिया, एंड कर दिया, कॉन्फ़िगरेशन करके यहाँ पे आ जाते हैं। एंड अभी हमारा फाइनल एक्सेस लिस्ट, अभी देखो उधर टाइम आउट होने लगा, तो मैंने यहाँ पे जस्ट टाइप किया एक्सेस हाइफन लिस्ट। अब देखो यहाँ पे लिस्ट बनाओ, आप लोगों को एसीएल पूरा पढ़ाया गया है, नेम नंबर एसीएल, कह रहा है कोई वर्ड टाइप करो, तो मैं एक्सेस लिस्ट और लिस्ट वन यहाँ पे टाइप करके स्पेस देता हूँ। और यहाँ पे एक्सटेंडेड और स्टैंडर्ड दोनों एसीएल आपको पढ़ाया गया है, तो मैं यहाँ पे एक्सटेंडेड एसीएल अप्लाई करता हूँ, राइट। एक्सटेंडेड एसीएल आप यहाँ पे दे सकते हो एंड डायरेक्ट डिनाई कर सकते हो, परमिट दे सकते हो, बट ये स्पेसिफाई करेगा एक सिंगल टारगेट को। तो मुझे यहाँ पे स्पेसिफाई करना है पॉलिसी, क्योंकि firewall पे हम काम कर रहे हैं, नॉट राउटर एसीएल पे, ओके। तो मैंने यहाँ पे जस्ट टाइप किया लिस्ट वन, मैंने दिया एक्सटेंडेड, और एक्सटेंडेड में मुझे क्या करना था, परमिट करना है। Now you can see you have two option, deny और परमिट। तो यही firewall आपको इनेबल करना पड़ता है प्रोडक्शन लेवल पे, बाकी firewall में वीपीएन वगैरह का भी सेटअप होता है। तो रूल मैं क्रिएट कर देता हूँ, इसी से आपको आइडिया लग जाएगा। अब पॉलिसी मुझे इनेबल करना है। अब हमारे पास अभी firewall जो है इसके पास इतना ही कॉन्फ़िगरेशन है, in real environment you have more option, okay, another बहुत सारी पॉलिसीज मिलेंगी। तो अभी के लिए मैं यहाँ पर रिप्लाई अभी नहीं आ रहा है, तो रिप्लाई मैं इनेबल करना चाहता हूँ आईसीएमपी। तो मैं यहाँ पे देख दूँ परमिट आईसीएमपी, नहीं हो रहा है, परमिट आईसीएमपी, आईसीएमपी की दो कमांड है इसलिए नहीं ले रहा है, स्पेस और स्पेस देने के बाद कह रहा है कि बताओ टारगेट कौन है, मतलब बाहर कौन है और अंदर कौन है, यानी कि दोनों एड्रेसेस ऐड करना है। तो ठीक है, मुझे बाहर और अंदर दोनों को एनी एनी कर दो। अगर कोई भी आपका स्पेसिफिक होस्ट है तो two zero two five six two one five define कर दो, बट एनी कर देने से ऑल ओवर सारे कंप्यूटर नेटवर्क यानी कि होस्ट आपके ब्लॉक, ब्लॉक हो जाएंगे, परमिट हो जाएंगे। तो मैंने परमिट जब अप्लाई कर दिया, परमिट अप्लाई करने के बाद म्यूट कर लीजिए प्लीज थोड़ा सा,
बंद कर रहा है, मैं देख लूंगा यहीं से, आप टेंशन मत लीजिए।
ओके। तो परमिट कर दिया मैंने यहाँ पे एंड जस्ट, uh, मैं बैक आ
दिया मैंने यहाँ पे एंड जस्ट
एक्सेस हाइफन ग्रुप। अभी मेरा परमिट तो कर दिया बट अभी रिप्लाई नहीं आ रहा है, तो हम
परमिट तो कर दिया।
म्यूट करने के लिए कह रहा हूँ। Okay, access A double C E S S hyphen group, और एक्सेस ग्रुप में मुझे लिस्ट वन परमिट करने के बाद जब आप एसीएल क्रिएट करते थे इनसाइड आउटसाइड के लिए अलाउ करते थे ना, इनसाइड इंटरफेस की ट्रैफिक आउटसाइड आपको लेकर जाना है, जस्ट एंटर। अब देखते हैं आ गया रिप्लाई, पहला रूल क्लियर। ओके,
अच्छा।
यानी कि आपने एक ट्रैफिक अभी अलाउ किया है, आप ऐसे करके एक एक ट्रैफिक, एक एक होस्ट, एक एक आईपी को कंट्रोल करके पूरा मैनेज कर सकते हो firewall के अंदर। बट एक्सेस तो हो रहा है, ठीक है। अगर मैं इस होस्ट को कहूँ कि अभी इसका sikholive डॉट कॉम एक्सेस करो, इस फायर, इस राउट मतलब इस सर्वर पर मैं आ जाऊं और यहाँ पे मैं ऐड करूं कि सॉरी कॉन्फ़िगरेशन आ जाते हैं, सर्विसेज डीएनएस भी ऐड कर लेते हैं इसका एनेबल करके, नेम मैंने दे दिया sikholive डॉट कॉम और ए रिकॉर्ड है one seventy two one sixty eight zero dot two कर दिया, ऐड किया, सेव कर दिया इस रिकॉर्ड को। हैंग हो गया पूरा सॉफ्टवेयर, बंद ना हो जाए अदरवाइज इतना। ओके डन, तो ये मेरा हो गया। थोड़ा सा आराम आराम से करते हैं प्रैक्टिकल। तो ये हमारा हो गया फाइनल। जब हमने यहाँ पे इनेबल कर दिया, डेस्कटॉप पे आके ब्राउजर ओपन करते हैं एंड पहले अपने सर्वर पे वेरीफाई कर लेते हैं। What about sikholive dot com, S I K H O L I V E dot com, enter.
ओहो, यहाँ पे 20256, ये मैं उस firewall को समझ, उसका वो समझ रहा हूँ, इससे पहले जो मेराकी वाले का किया था टू है ना। आईपी आप लोग भी नहीं वो करा रहे हो, ठीक है। मैं कह रहा हूँ एक्सेस क्यों नहीं हो रहा है, हो गया एक्सेस, ओके। तो ये हमारा sikholive डॉट कॉम एक्सेस है। क्या अभी ये रिप्लाई तो ले पा रहा है, क्या अभी ये sikholive डॉट कॉम एक्सेस कर पाएगा? कर ले, है ना। हेलो,
Yes sir.
हाँ जी, हाँ जी।
तो इसको मिल जाए, मिल जाना चाहिए sikholive डॉट कॉम, बट नहीं मिला।
हम्म, नहीं मिलेगा।
तो हम लोग एक काम कर सकते हैं, यहाँ पे हम लोग एक एसीएल क्रिएट कर सकते हैं, लाइक, ठीक है भाई, एक काम करो, आईसीएमपी की जगह सेम कमांड अप्लाई करते हैं और टीसीपी अप्लाई करके एंटर कर देते हैं। टीसीपी अप्लाई करके एंटर करने के बाद ग्रुप ऐड करते हैं, लाइक ग्रुप एंटर, और अब यहाँ पे आकर एक्सेस करते हैं और थोड़ी देर वेट करते हैं। एच टी टी पी वगैरह होता तो इजीली मुझे और इजी हो जाता कॉन्फ़िगरेशन, राइट। होस्ट नेम रिजॉल्व नहीं कर रहा है, ठीक है, कोई नहीं। One ninety two one, one seventy two, sorry, two zero two five six two one five D N S reach नहीं कर रहा है, तो ये आप देख सकते हो एक्सेस हो गया, ठीक है। समझ में आया policy, rule, implementation and everything, ये सारी चीजें ऐसे होती हैं। अगर ये लैब चाहिए तो ये मैं शेयर कर सकता हूँ, इसके अंदर काफ़ी चीज़ें हैं। कमांड्स मैं अलग से आप लोगों को भेज दूंगा, या इसका स्क्रीनशॉट आपको शेयर करके पूरा एक पीडीएफ बना के मैं संडे है कल पूरा इत्मीनान से टाइम निकाल के आप लोगों को और भी बहुत सारी चीज़ें, अ, शेयर करूंगा जो इधर कुछ लैब चली एडवांस में, ओके, तो वो हेल्पफुल रहेंगी। S A firewall September batch lab, clear है सबको? हेलो,
Yes sir.
Done sir.
ओके, तो ठीक है, एंड करते हैं सेशन और।
हाँ सर।